नमस्कार दोस्त, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Public Policy, इसके डेफिनेशन की बात करेंगे, Characteristics की बात करेंगे एंड मॉडल्स की बात करेंगे। That means जो आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं दोस्त, वो आता है कि लोक नीति क्या है, इसकी परिभाषा बताओ और इसकी विशेषता बताते के साथ इसके एक मॉडल्स, एक प्रतिमान, मॉडल्स मतलब क्या होता है हम इसको समझेंगे। बेसिकली दोस्त आज का ये जो टॉपिक है ये BA Political Science Honours Semester 4th Chapter 1st है हमारा। ये इस चैप्टर को हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं क्योंकि एग्जाम्स में एक क्वेश्चन जरूर आता है इससे, तो आपको थोड़े से इस वीडियो को एंड तक देखना है ताकि टॉपिक को समझ जाओ, ताकि एग्जाम में लिख कर आ पाओ। आपको दोस्त पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी अगर आपने मेरी वीडियो को एंड तक देख लिया। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आज ये समझते हैं कि Public Policy कहते किसे। ये है पब्लिक, और इन पब्लिक के लिए गवर्नमेंट बनाती है पॉलिसी, इसी को कहा जाता है Public Policy. Public Policy उसे ही कहा जाएगा जो गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जाती है। अगर मैं, आप या किसी और भी एनजीओ, किसी और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बना दिया जाएगा तो उसको Public Policy नहीं कहेंगे हम। पब्लिक वर्ड उसी के साथ ऐड होता है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी काम किया जा, काम किया गया हो, क्योंकि गवर्नमेंट को पब्लिक ने बनाकर भेजा है और गवर्नमेंट जब तक बनी रहेगी जब तक पब्लिक उसको चाहेंगे कि यही गवर्नमेंट रहे। That means पाँच साल के बाद हटा भी सकती है। इसलिए Public Policy का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि जनता के कल्याण करने के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए जो गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम या समय समय पे जो पॉलिसीज़ बनाई जाती है उसी को हम Public Policy कहते हैं। अब ये Public Policy हेल्थ सेक्टर में हो या एजुकेशन सेक्टर में हो, डेवलपमेंट के लिए हो, डिफेंस के लिए हो, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए हो, अब दोस्त किसी भी चीज़ को लेकर देख लो, चाहे एनवायरनमेंट के लिए हो, ये सभी सेक्टर के अंदर Public Policy ही एक वर्ड यूज किया जाता है। इन आप कह सकते हो कि Public Policy हम Political Science Honours के अंदर इसके हम कुछ विशेषताओं के पढ़ते हैं और पॉलिसी बनाने टाइम हम किन किन बातों का ध्यान रखें ताकि एक अच्छी एक पॉलिसी बन पाए। एक पॉलिसी बनाने से ही काम खत्म नहीं हो जाता, पॉलिसी का इम्पैक्ट सोशल तरीके से बहुत अच्छा सा भी पड़े और उसका आउटकम भी निकल कर आए। आखिर Public Policy का मतलब क्या होता है हम ये भी समझेंगे। और साथ ही दोस्त ये Public Policy ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही कंट्री में बनती हो। अब वो Public Policy चाहे एक डेवलप्ड कंट्री हो या डेवलपिंग कंट्रीज हो, विकासशील हो या विकसित कंट्री हो, सभी कंट्री के अंदर पॉलिसीज बनाई जाती है। और ये पॉलिसी दो तीन चार सालों के लिए नहीं दोस्त, ये पॉलिसी लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए भी बनाई जाती है। अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एक दो नहीं, जितनी भी गवर्नमेंट की एजेंसीज है ये सभी एजेंसीज इन्वॉल्व होती है इन पॉलिसीज़ को बनाने में। एंड तो सबसे बड़ी बात यह कि अगर गवर्नमेंट वो नहीं है कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, तो काफ़ी ऐसी भी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम एनजीओज कहते हैं, ये एनजीओज भी पॉलिसीज़ को बनाती है जो कि सोशल वेलफेयर के लिए काम करती है। अगर देखोगे दोस्तों आप तो गर्ल्स एजुकेशन के लिए आज कुछ ऐसे एनजीओज काम कर रही है, चाहे एमनेस्टी इंटरनेशनल देख लो आप, ह्यूमन राइट्स वॉच देख लो, तो ऐसी एनजीओज जो कि सोसाइटीज़ में उन चीज़ों के लिए काम कर रही है जिसका आप कह सकते हो जिसकी पहुंच अभी गवर्नमेंट तक नहीं पहुंच पाई और गवर्नमेंट चीज़ों पर वास्तव में ध्यान नहीं दे पा रही है, या गवर्नमेंट ध्यान दे भी पा रही है तो उसका इम्पैक्ट पॉजिटिव बहुत तेज़ी से नहीं निकल पा रहा। इसलिए एनजीओ भी अभी काफ़ी सारी चीज़ों में काम कर रही है। तो एनजीओ के द्वारा भी पॉलिसीज बनाया जाता है। अब पॉलिसी तो हर एक इंसान बनाता है। जब हम देश के लेवल पे बात करते हैं तो गवर्नमेंट देश के विकास के लिए पॉलिसी बनाती है। किसके लिए दोस्त? देश के विकास के लिए। अब ये Public Policy देश के जब विकास के लिए बनाया जा रहा है तो सोशल जस्टिस के लिए बनाया जाता है, क्योंकि आज हमारे पास जितने भी पॉलिसीज़ बनाए गए हैं ये सभी पॉलिसीज़ देश के डेवलपमेंट के लिए ही आती है और ये जब तक बनी रहती है जब तक देश का इसका इस विकास हो रहा है। जिस दिन ऐसा हुआ कि जनता इसके नेगेटिव पॉइंट में खड़ी हो या जनता को लगे कि ये पॉलिसी ठीक नहीं है तो उसको उसी टाइम ख़त्म कर दिया जाता है। फार्म बिल आया था, फार्म बिल के अगेंस्ट में कुछ लोग सालों भर खड़े रहे, उसमें कुछ कमियां और कुछ उसकी दोस्त अच्छाइयाँ भी थी, लेकिन फाइनली उसको ख़त्म किया गया। तो पॉलिसी ऐसी हो जिससे कि जनता के इंटरेस्ट में हो और उसको कोई वोट बैंक ना जुड़ा उसके पीछे। लेकिन एक्चुअली में पॉलिसीज़ कैसे बनती है, इसके कुछ मेन फीचर्स क्या हैं और इसके मॉडल्स वगैरह हैं। तो एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आएगा वो इन तीनों में से कोई एक पूछा जाएगा। या तो आपसे Public Policy की Characteristics यानी कि इसके फीचर्स पूछे जाएंगे, सेकंड इसके मॉडल्स और या इसके टाइप्स, ये कितने टाइप्स में होते हैं। तो तीनों में से कोई एक आता है। लास्ट ईयर मॉडल्स आ गया है तो दोस्त इस बार इसकी विशेषताएं भी आ सकती है, यानी जो इसके Characteristics है या इसके टाइप्स भी पूछे जा सकते हैं। तो मैं आपको सभी कुछ बताऊंगा, इस वीडियो को एंड तक देखना। अब दोस्त ये Public Policy लोगों को कल्याण के लिए, जन कल्याण, जितने भी हमारे जन कल्याण, लोगों की कल्याण करने के लिए बनाया जाता है, सोशल सेक्टर में, इकोनॉमिक सेक्टर में, पॉलिटिकल सेक्टर के अंदर, चाहे दोस्त एग्रीकल्चर में आप बात कर लो या अपने देश को किसी और देश के साथ अगर रिलेशन बनाना है तो भी हम पॉलिसी बनाते हैं, जिसको हम फॉरेन पॉलिसी कहते हैं, भारत की विदेश नीति कहते हैं। अब ये विदेश नीति हम इस तरीके से बनाएंगे उस कंट्री के साथ जिस कंट्री से हमारा फ़ायदा हो। फ़ायदा खत्म, संबंध खत्म, रिलेशन खत्म। मार्गेंथिक की एक थ्योरी है इंटरनेशनल रिलेशन के अंदर, पढ़ोगे तो इसको, उसने ये बात कही है कि रिलेशन हम उसके साथ बनाते हैं जिसके साथ हमें फ़ायदा हो रहा होता है। तो कंट्री 1991 से पहले हमारे बहुत अच्छे रिलेशन हुआ करते थे सोवियत यूनियन के साथ। आज थोड़ा सा झुकाव हमारा अमेरिका की तरफ रहता है, ऐसा इसलिए क्योंकि 1991 के बाद हम दोस्त हमने एलपीजी अपनाया, लिबरलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तो हमने ओपन डोर पॉलिसी अपना ली और दुनिया भर कंट्री को हमने नोटा दिया, एक इन्विटेशन दिया कि भारत के अंदर आओ, और इस इन्विटेशन को उन्होंने एक्सेप्ट भी किया और भारत में दोस्त तमाम इंडस्ट्री लगनी स्टार्ट हुई। तो इससे एक सोशल वेलफेयर का काम स्टार्ट हुआ। तो एलपीजी की पॉलिसी 1991 में आई। इससे क्या हुआ, अल्टीमेटली देश की इकोनॉमी पे टारगेट किया गया ताकि देश की जो इकोनॉमी है, पर कैपिटा इनकम लोगों का, और देश की जो जीडीपी है, जीडीपी का मतलब कितना क्या होता है दोस्त, एक साल में जो कि पूरे देश में जितना प्रोडक्शन हो रहा है, जब वो बढ़ेगा दोस्त, यानी सप्लाई बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो इनकम बढ़ेगी लोगों की। तो अल्टीमेटली जीडीपी पे फोकस किया गया। लोक नीति की परिभाषाएं क्या है, Public Policy, अगर हम ये कहें कि Public Policy यानी कि सरकार के द्वारा जनता के कल्याण करने के लिए जो भी पॉलिसीज बनाई जाती है उसको ही Public Policy कहा जाता है। लेकिन इसके कुछ डेफिनेशन है। अगर आप दोस्त एग्जाम्स के अंदर सिर्फ यही थ्योरेटिकल बात लिख कर आ जा रहे हो और थिंकर्स के नाम नहीं लिख रहे आप, उसमें इनके व्यूज़ नहीं लिख रहे, तो टीचर आपको मार्क्स उस तरीके से नहीं देगा जब आपको ये लिखने के बाद मिलने वाले हैं। तो चलिए पहले हम इसको समझते हैं कि इन थिंकर्स के द्वारा क्या क्या कहा गया है। सबसे पहला जो थिंकर है डेविड ईस्टन के अनुसार संपूर्ण समाज के लिए बड़ी मात्रा में धनराशि का अधिकाधिक नियोजन करना ही लोक नीति कहलाता है। अब मान लो कि आपके पास से सौ रुपये है और आपको सौ रुपये में दोस्तों आपको चॉकलेट भी खाना है, आपको पिज़्ज़ा भी खाना है, आपको गर्लफ्रेंड को घुमाने भी लेकर जाना है, फ़ोन में रिचार्ज भी करवाना है। अब आप ज़रा ये सोचोगे और मान लो आपको एक कॉपी पेन भी लेना है नोटबुक करने के लिए। अब आप ये सोचिए कि आपको उन सौ रुपये में उन पाँचों में से किस पे खर्च करना है। अब आप सोचोगे यार गर्लफ्रेंड को नहीं घुमाया तो वो नाराज़ हो जाएगी, है ब्लॉक ना कर दे, वो नाराज़ हो जाएगी, उसको मनाने मनाने वो ऐसी दस हो जाएगी हमारी। या आप सोचो कि यार नहीं कॉपी पेन ले लेता हूँ, नहीं यार चॉकलेट खा लेता हूँ, पिज्ज़ा खा लेता हूँ पहले। अब आपके सामने ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, इन चारों पांचों में से जो चॉइस है आपके पास, इनमें से पहले कौन सा करें। यही दोस्त समझाने की कोशिश कर रहा है कौन, डेविड ईस्टन के द्वारा। डेविड ईस्टन ये कह रहा है कि पूरे समाज के अंदर जो धनराशि की अधिकाधिक जो आवंटन है, विनियोजन है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन हम इस तरीके से करें जिसका सोशल बेनिफिट ज़्यादा हो, यानी कि मैक्सिमम हमसे हमें उसका लाभ मिले। और ये कैसे होगा, जब हमको एक पॉलिसी क्रिएट करेंगे। तो पॉलिसी बनाई ही इसलिए जाती है ताकि हम एक गोल सेट करें और उस गोल को एक लिमिटेड टाइम में उसको हम अचीव करने की कोशिश करें। जैसे कि हमारे पास वो फाइव ईयर प्लान्स होता है, देखा होगा आपने, सुना भी होगा आपने, प्लस पढ़ा भी होगा क्लास ट्वेल्थ वगैरह के अंदर कि पंचवर्षीय योजना उसको कहते हैं हम, कि पाँच सालों में हमारा ये टारगेट होता है। जैसे जब पहली बार हमारी पंचवर्षीय योजना बनाई गई फर्स्ट फाइव ईयर प्लान, तो उसको हमने एग्रीकल्चर को टारगेट किया कि हम एग्रीकल्चर में बहुत मतलब कि अचीव करेंगे। उसके बाद देखा होगा दोस्त आपने, पढ़ा होगा आपने कि सेकंड जो पंचवर्षीय योजना है उसके अंदर हमने सर्विस सेक्टर पे जोड़ दिया, इंडस्ट्री पे जोड़ दिया, ऐसे ऐसे हमारे एजुकेशन सेक्टर, डिफेंस सेक्टर, ये सब बढ़ता चला गया। तो ये सब क्या है, हमारे एक पॉलिसी के अंदर में गोल एक सेट कर लिया कि भाई हमें इसको अचीव करना है एक लिमिटेड टाइम के अंदर। जैसे पाँच साल का टाइम पीरियड है तो पाँच फाइव ईयर के टेन्योर में हमें ये सब मिलना चाहिए, ये सब चीज़ हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो दोस्त इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी देख सकते हैं, मैंने दोनों ही मीडियम में यहाँ पे लिखा है, तो किसी भी कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर चीज़ों को आप समझ जाओगे तो एग्जाम में आप ईजिली लिख कर आ पाओगे, ठीक है। तो Public Policy का appropriate large amount of money for the whole society as much as possible, या जितना हो सके दोस्त उनको क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है एक तरीके से। हैंस यूला और केनिथ प्रेविट, इनका क्या कहना है कि इनके अनुसार नीति को स्थायी निर्माण के रूप में परिभाषित किया जाता है। यानी कि Public Policy एक ऐसी पॉलिसी होती है जो कि एक सस्टेनेबल पॉलिसी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसको आज लागू किया गया, इंप्लीमेंट किया गया, ऐसा तो नहीं हो जाएगा इसको कल ही खत्म कर दिया जाएगा। इसको इसलिए लागू किया जाता है ताकि इसका लॉन्ग टर्म पे इंपैक्ट पड़े, ठीक है दोस्त। चलिए नेक्स्ट क्या है, थॉमस आर डे के अनुसार इनका क्या कहना है कि सरकार जो कुछ भी करना चाहे या ना करना चाहे ये Public Policy कहलाती है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था कि Public Policy उसे ही कहेंगे हम जो कि सरकार से मतलब रखती है, यानी कि गवर्नमेंट का जहाँ पे भी नाम आ रहा हो कि सरकार ने आज ये कर दिया, सरकार ने आज ये कानून बना दिया, सरकार की आज ये सोचे, सरकार आज ये करने वाली है, तो उसका मतलब ही यह होता है कि सरकार की ये पॉलिसी है।
और ये पॉलिसी इसलिए हम इसमें पब्लिक वर्ड जोड़ रहे होते हैं क्योंकि ये पॉलिसी टोटली जनता के लिए बनाई जाती है, पब्लिक के लिए बनाई जाती है। और फाइनली जब ये पॉलिसी इंप्लीमेंट होगी तो इसका इन्फ्लुएंस जनता पे पड़ने वाला है। अगर मान लो कि मैंने कोई एक ऐसा, ऐसा कानून बनाया, मान लो सरकार ने जीएसटी बनाया, तो जीएसटी एक पूरी एक पॉलिसी है, है ना, एक प्रपोजल है, इसको पास करवाया गया, तो फाइनली इसका जो इम्पैक्ट है वो जनता पे पड़ने वाला है। तो Public Policy एक ऐसी पॉलिसी होती है जो कि सरकार के द्वारा जनता के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पे दोस्त इनका भी यही कहना है थॉमस आर्डे के अनुसार। क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, रॉबर्ट आइंस्टीन के अनुसार इनका कहना है, क्या कहते हैं ये कि सरकारी वर्ग का अपने आसपास की चीज़ों से संबंध लोकनीति कहलाता है। अब देखो यहाँ पे सरकार या सरकारी सभी एजेंसी या सरकार के जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं, इन सब का अपने आसपास से संबंध, that means इनका अपने आसपास के एटमॉस्फेयर एनवायरनमेंट के अनुसार जो पॉलिसीज इंप्लीमेंट किया जाता है, इन्हीं को ही हम Public Policy के नाम से जानते हैं। तो इनका रिलेशन क्या होता है, जितने गवर्नमेंट क्लास के लोग हैं आसपास, है ना, लोगों से। एंड कार्ल जे फ्रेडरिक, अब इसका क्या कहना है भाई कि लोक नीति निश्चित वातावरण के अंतर्गत एक व्यक्ति, एक समूह, समूह मतलब एक पूरा ग्रुप और एक गवर्नमेंट का एक ग्रुप ही है, एक समूह या ग्रुप सरकार के द्वारा जो भी क्रियाविधि प्रस्तावित की जाती है, प्रस्तावित मतलब कि जो भी एक्टिविटी की ये हमारे एक प्रपोजल है और इस एक्टिविटी को, इस प्रपोजल को हम इस लिमिटेड टाइम में हम अचीव करेंगे। तो जो अवसर और रुकावटें प्रदान करती है, जिससे नीति एक उद्देश्य की पूर्ति या लक्ष्य की प्राप्ति के प्रयत्न में उपयोगी लाती है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्त, मैं आपको समझाता हूँ अपने ही शब्दों के अंदर। मान लो कि मैं एक ऐसा काम करने वाला हूँ, या मान लो कि दोस्त मैं आज जिस एरिया में रह रहा हूँ, मैं जाने वाला हूँ अमरनाथ की यात्रा पर जाने वाला हूँ मैं। तो अमरनाथ की यात्रा पर जाने के लिए मान लो मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ, मेरे को रोड मैप कुछ भी पता ही नहीं है मेरा उसको वहाँ पे कि मेरे को जाना कैसे है, तो मुझे वहाँ पे जाना है, बस मुझे ये पता है। और सरकार कोई ऐसी पॉलिसी ला रही है कि बस देश से गरीबी हटाना है, वही एक पॉलिसी है। तो अल्टीमेटली बस ये पता है कि पॉलिसी ला रही है कि गरीबी हटाना है, लेकिन हमें पहले एक रोड मैप तैयार करना होता है, एक गोल सेट करना होता है, एक लक्ष्य बनाना होता है, एक प्रपोजल बनाना होता है, यहाँ पे दोस्त एक उद्देश्य सेट करना होता है, है ना, बिल्कुल एक अल्टीमेटली एक गोल सेट करना होता है कि फाइनली जो भी हमारा एक रोड मैप होगा कि हम इस तरीके से करेंगे। अब मान लो मुझे एक अमरनाथ की यात्रा पे जाना है, तो मैं ये डिसाइड करूँगा कि मुझे बस से जाना है, कार से जाना है, ट्रेन से जाना है, किस चीज़ से जाना है, पहले तो ये डिसाइड हो जाए। Then उसके बाद वहाँ पर जाने के बाद क्या करना है, किस मुझे टाइम कैसे यूटिलाइज करना है। वैसे ही सेम दोस्तों गवर्नमेंट ये करती है, मान लो मैंने एग्जाम्पल दिया गरीबी हटाना है, तो गरीबी हटाने के लिए पहले देश के लोगों को एजुकेटेड करना पड़ेगा हमें। एजुकेटेड लोग होंगे अपने आप ही दोस्त कोई लोग बेरोजगार नहीं होगा। और भारत के अंदर क्या है कि लोग एजुकेटेड तो हैं, इसका मतलब यही नहीं होता कि वो उनको रोज़गार मिल जाएगा। एजुकेटेड का मतलब ये होता है कि उनके पास वो स्किल हो तो उस टाइम सोसाइटी की डिमांड है। अगर जो डिमांड के अकॉर्डिंग अगर हमारे पास स्किल नहीं है तो हम एक बेकार वस्तु के ही अकॉर्डिंग हो जाएंगे, जैसे कि आज हमारे देश के अंदर है। हम दोस्त एजुकेटेड तो बन जाते हैं लेकिन हमारे पास वो स्किल नहीं आ पाती। अब ये स्किल हमें स्कूल में पढ़ाई नहीं गया है और इस स्किल को आज जो ज़रूरत पड़ गई है हैं, तो हमारे को आता नहीं है, अब हम करें तो करें क्या भाई। यही कारण है कि भारत के अंदर बेरोजगारी ज़्यादा है। स्किल इसलिए कहा जाता है दोस्त, ऐसे एजुकेशन लो जिसमें स्किल बढ़ता जाए। और अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, इसमें कोई रोड मैप सेट हुआ, इसमें स्किल पे जोड़ दिया गया, तो एक ऐसी पॉलिसी है ना, न्यू एजुकेशन पॉलिसी हमने इसको नाम दे दिया। तो पॉलिसी वही जो जनता के लिए, तो इसमें एक उद्देश्य, एक गोल सेट किया जाता है। क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए, तो ये पॉलिसी एक इंसान दो इंसान तो बना नहीं सकते दोस्त, इसमें पूरे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जो पूरे ब्यूरोक्रेट्स, आईएएस ऑफिसर सारे इसमें लगे होते हैं, प्लस मिनिस्टर से लेके जितने भी हमारी सरकार पूरी एक ग्रुप लगा होता है, और पूरे ग्रुप यानी सरकार के जो पार्ट, जैसे में लेजिस्लेचर हो गया, एग्जीक्यूटिव हो गया एंड जुडिशरी हो गया। लेजिस्लेचर का मतलब दोस्तों होता है विधायिका, और विधायिका का मतलब होता है पार्लियामेंट, that means संसद, लेजिस्लेचर। अब ये संसद लोकसभा राज्यसभा है, कोई भी पॉलिसी जो इम्प्लीमेंट किया जाता है ये संसद के अंदर एग्जीक्यूटिव पावर के तहत ये पास किया जाता है। एग्जीक्यूटिव पावर यानी एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या होता है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मंत्री, सारे इन सबको कहा जाता है दोस्त एग्जीक्यूटिव। जो ये संसद में बैठ के, चाहे लोकसभा या राज्यसभा में, वहाँ पे बैठ के ये पहले पॉलिसीज को बनाते हैं, बिल प्रपोजल रखा जाता है, अल्टीमेटली गोल सेट किया जाता है, then finally Lok Sabha Rajya Sabha को पास किया जाता है। अगर वो बिल या अगर या वो प्रपोजल अगर वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है तो उसको देखने का काम जुडिशरी करती है। अगर जुडिशरी ने अगर ये समझ लिया कि नहीं भाई ये तो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन है नहीं, तो वो उसको रद्द कर देगी, उस बिल को ख़त्म कर देगी। इसको जुडिशियल रिव्यू कहा जाता है, न्यायिक सक्रियता कहा जाता है। लेकिन ऐसा कम ही केस में पाया जाता है, तो क्योंकि जो संसद में कौन पास हो रहा है, विपक्ष पहले बैठी हुई है, विपक्ष जीना आराम कर देगी, है ना, अपोजिशन वाले। हाँ जी, तो अब मान लो कि एक ऐसी पॉलिसी बनी कि जनता में जो भी रिसोर्सेज हैं उसको फिर से रीएलोकेट करना है। मान लो दोस्त यहाँ पे सौ रुपये हैं और सौ रुपये लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, एलोकेट करना है। तो पॉलिसीज ज़्यादातर इसलिए लाई जाती है कि जो रिसोर्सेज है हमारे पास, जो एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज है, उसको हम किस तरीके से रीएलोकेट करें। जैसे कि जो राइट टू इक्वलिटी है, या हम देखें कि जो गरीब लोग हैं उनकी हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट हमेशा ये पॉलिसी लाती है कि अमीरों पे ज़्यादातर टैक्स लगाया जाता है, तो उनसे टैक्स लेके जो पैसा आएगा वो गरीबों को सब्सिडी के रूप में दे दिया जाए। तो ऐसी पॉलिसी जिसमें क्या होता है, रिसोर्सेज का रीएलोकेट होता हो, संसाधनों का पुनः आवंटन होता हो, एक से लो दूसरे में बांट दो, एक से लो दूसरे में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे जो कंसेप्ट है Public Policy का, इसके मेन मेन विशेषताएं क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है इसके। देखो पहली बात तो आपको ये समझ में आ गया कि जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए ही पॉलिसीज बनाई जाती है। अब हमें पढ़ाई करना है, हम क्लास ट्वेल्थ में जब नाइन्थ टेंथ में हुआ करते थे, ट्वेल्थ क्लास में, तो हम दो घंटे हम भाई ये पढ़ेंगे, दो घंटे ये पढ़ेंगे, तीन घंटे ये पढ़ेंगे, तो एक टाइम टेबल बना लिया करते थे। जिसने टाइम टेबल नहीं बनाया या जिसने टाइम टेबल बना लिया किसी ने फॉलो नहीं कर पाया उसको, तो फिर भी हमने बनाया तो जरूर लाइफ के अंदर एक ना एक बार टाइम टेबल जरूर बनाया हुआ। तो ऐसे में एक टाइम टेबल बनाते थे। तो गवर्नमेंट का भी एक टाइम टेबल है, एक पूरा एक एक पूरी पॉलिसीज है, उसके सामने पूरा एक कह सकते हो एक पूरा चिट्ठा रखा हुआ है कि हमें ये करना है, ये करना है, इस टाइम पे ये करना है, इस टाइम पे ये करना है, ये पूरी एक पॉलिसी बन जाती है। लो अब हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले इसकी मेन मेन विशेषताएं क्या है ना, इसके मेन फीचर्स क्या है। सबसे पहली जो इसकी फीचर्स है उसका नाम है लोक नीति लक्ष्य उन्मुखी है, यानी कि ये गोल ओरिएंटेड है। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जब भी Public Policy हम बनाने के लिए जब सोचते ही हैं तो हमारे मन में एक गोल होता है कि हमें इस गोल को अचीव करना है। मैंने एग्जांपल आपका पॉवर्टी का दिया था कि गरीबी को हटाने के लिए हम पहले एजुकेशन कर देंगे लोगों को, है ना, लोगों में स्किल डेवलप करेंगे। भारत के अंदर दोस्त तमाम इंडस्ट्री को भारत में लेकर आएंगे, चाहे विदेशी कंपनियों को लेकर आएंगे, भारत में इंडस्ट्री खुलेगी, इससे भारत के लोगों को रोजगार मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। और देश के अंदर दोस्त जो गवर्नमेंट जॉब का जो हवा बना पड़ा है हम उसको कम करेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट तो ऐसी कम करती जा रही है। तो लोगों में दोस्त इस चीज़ को बैठे, मैं देखा है कुछ लोगों को यार कि वो दस दस साल तक लगे रहते हैं बस कि गवर्नमेंट जॉब करना है, बस गवर्नमेंट जॉब करना है यार। मैं ये नहीं कह रहा कि गवर्नमेंट जॉब बुरा है यार, लेकिन अपॉर्चुनिटी काफ़ी है हमारे पास। समस्याएं जो प्रॉब्लम आती है कभी कभार वो अवसर भी लेकर आती है, लेकिन हम प्रॉब्लम को देख लेते हैं कि जो अपॉर्चुनिटी है वो नहीं दिख रही होती है हमें, वो उस प्रॉब्लम के पीछे छुपी होती है। तो थोड़ा सा आपको ये समझना है, ठीक है। तो हम जो भी एक पॉलिसीज़ बनाते हैं उस पॉलिसी के पीछे हमारा एक गोल होता है, और इस गोल का मतलब ही ये होता है कि जो भी हम पॉलिसीज़ बना रहे हैं उसमें हम चहुमुखी यानी कि चौतरफा सभी एरिया में हमें उस पॉलिसी से सक्सेस मिले। अगर पूरा ना भी मिले तो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट वो हमारे पॉलिसी सक्सेस हो। इसलिए दोस्त गोल ओरिएंटेड के बजाय इसको हम परपोजिव भी कहते हैं। परपोजिव मतलब कि हमने एक प्रपोज किया है कि हमारा ये गोल है और अल्टीमेटली हमें इसको इस टाइम तक प्राप्त करना है। अर्थ पे दोस्त ऐसे ही काफ़ी सारे लोगों की मतलब कह सकते हो सुविधाएं हैं, और इन सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए पॉलिसी इंप्लीमेंट किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्त हमारे पास? नेक्स्ट पॉइंट ये है कि लोक नीति केवल एक निर्णय नहीं बल्कि कार्रवाई का एक तरीका है। मान लो दोस्त कि जनता ने एक डिमांड किया कि हमारी भाई ये प्रॉब्लम है और गवर्नमेंट इस प्रॉब्लम को सॉल्व करे, तो ये क्या हुआ कि जनता की एक डिमांड आई, जनता ने एक मांग किया और ये मांग आया गवर्नमेंट के पास, यानी कि देश की सरकार के पास। अब सरकार के पास जब ये मामला आता है तो क्या होता है दोस्त, जब भी कोई एक्शन हो तो उसका रिएक्शन होता है। तो अब क्या करेगी दोस्त, ये क्या होता है, ये होता है कोर्स ऑफ एक्शन, यानी कि Public Policy एक कोर्स ऑफ एक्शन होता है, यानी कि एक तरफ से डिमांड आता है, वो ये डिमांड गवर्नमेंट के पास जाती है, गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है और फाइनली पार्लियामेंट के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करती है। अब देखो दोस्त, जैसे कि अभी फाइनली जो गवर्नमेंट है जो डिसीजन, तीन तलाक का मामला देख लो आप, है ना, या दोस्त आर्टिकल 370 हटाया गया। तो ऐसे तमाम जो कानून है यार, ये तमाम कानून पॉलिसीज मेकिंग में ही आते हैं जो कि देश की सरकार के और लोगों के इंटरेस्ट में होता है ये। तो ऐसे जो भी कानून होंगे उसमें क्या होगा, जैसी डिमांड आएगा उस पर एक्शन लिया जाएगा। तो ये Public Policy के मेन फीचर्स है ये। लाइक थर्ड पॉइंट क्या है, लोक नीति कार्य उन्मुख होता है ये, यानी कि एक्शन ओरिएंटेड होता है। रिसोर्सेज हमारे पास जो एग्जिस्टेंस है, जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल है, उन रिसोर्सेज को इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना ताकि उसका मैक्सिमम फ़ायदा लोगों को पहुंच पाए। और ये फ़ायदा तभी पहुंच पाएगा जब हमारे पास ये आंकड़े होंगे एक कि इस सेक्टर के अंदर इन लोगों के पास कौन सी फंडामेंटल नीड्स नहीं है। अगर उनके पास वो मूलभूत सुविधाएं नहीं है तो हमें उनको वो प्रोवाइड करना चाहिए। सोसाइटी के अंदर दोस्त हाशिए पर जो लोग हैं, अब उनको उन सुविधाओं से वंचित रखना जो उनको जीने के लिए, उनके पर्सनैलिटी के लिए, उनके व्यक्तित्व को डेवलपमेंट करने के लिए रोक रखा है, इनका ध्यान देना सबसे ज़रूरी है। इसलिए दोस्त ये क्या कहता है कि हमें उन चीज़ों पे एक्शन करना चाहिए जिसका अभी तक एक्शन हुआ ही नहीं है, वरना दोस्त ये समाज या हमारी सोसाइटी हमारे देश को कमज़ोर कर सकता है। तो हमें पहले क्या करना चाहिए, एक्शन ओरिएंटेड, उन चीज़ों पे एक्शन करो जिस पे अभी तक एक्शन हुआ ही नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्त हमारे पास, ये हमारे पास थर्ड पॉइंट था, ये हमारे पास है फोर्थ पॉइंट। लोक नीति एक रणनीतिक और नैतिक का परिणाम है, यानी कि जो Public Policy होता है ये एक रिजल्ट होता है स्ट्रेटजिक एंड एथिकल का। क्योंकि जब भी हम Public Policy या जब भी कोई पॉलिसीज मेकिंग का काम करते हैं तो उसमें हम उन चीज़ों का जरूर ध्यान रखते हैं, हमारे देश के लिए सबसे फर्स्ट फर्स्ट प्रायोरिटी हमारा कंट्री होता है। इसलिए दोस्त इसके अंदर हम सोशल जस्टिस की बात करते हैं, सामाजिक न्याय के लिए पॉलिसीज़ की बनाने की बात करते हैं, हम जन कल्याण के लिए सोशल वेलफेयर के लिए बनाते हैं, जैसे कि एजुकेशन के लिए बना रहे हैं हम, एंड इन्वायरमेंट के लिए बना रहे हैं, पॉवर्टी के लिए बना रहे हैं। हम ऐसी पॉलिसीज़ को बनाएं जिससे कि अल्टीमेटली लोगों का कल्याण हो, चाहे स्किल सेट के लिए बना रहे हैं हम, ठीक है, एंड सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए बना रहे हैं, एक ऐसा ग्रोथ जो लंबे टाइम तक चले, सस्टेनेबल ग्रोथ, आपके ऊपर भी उसका ग्रोथ हो और आपके आने वाले सभी जनरेशन को उसका फ़ायदा मिले, सस्टेनेबल ग्रोथ कहलाता है, ठीक है, यानी कि सतत विकास कह सकते हो आप इसको, ठीक है। हाँ, तो ये हमारा ये पॉइंट हो गया हमारा। एंड फोर्थ पॉइंट के बाद आता है दोस्त हमारे पास फिफ्थ पॉइंट। एंड ये चीज़ आपको एक चीज़ इस पॉइंट में और ध्यान रखना है कि जब भी सरकार कोई ऐसी पॉलिसी बनाती है तो सरकार का मेन मकसद यही होता है कि जॉबलेस वाले को जॉब दे, है ना, कोई डिसेबल बंदा है, कोई हैंडीकैप्ड है, उनको यानी कि जो कह सकते हो कि जो हाशिए पे है या जो बैकवर्ड क्लासेस के लोग हैं सोसाइटी में, जिनके पास रिसोर्सेज उतने नहीं हैं, उनको सरकार सब्सिडी दे के हेल्प करे। तो सरकार का अल्टीमेटली यही मकसद होता है। जैसे कि दो सोशल सिक्योरिटी के लिए सरकार बीमा करवाती है, इंश्योरेंस करवाती है, तो एक इंश्योरेंस पॉलिसी में आता है। तो इन सभी चीज़ों को सरकार का एक अल्टीमेटली एक गोल या एक पॉलिसी कहा जाता है, जिससे सरकार ये चीज़ अचीव करना चाहती है इन सभी लोगों के ये सुविधाएं देके। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है दोस्त, फिफ्थ पॉइंट, लोक नीति अत्यधिक गतिशील है, यानी कि जो Public Policy होती है वो हाईली डायनेमिक होती है। डायनेमिक इन द सेंस ये होता है कि दोस्त टाइम टू टाइम जनता की जो डिमांड होती है वो बदलते रहती है। अब सोचो जरा 1947 के अंदर जो सरकार के पास जो लोगों की डिमांड आया करती थी वो आज 2022-21 का जो टाइम पीरियड रहा इसमें चेंज हुआ। आगे आने वाले और टाइम में लोगों की जो डिमांड है वो चेंज होती रहती है और ये डिमांड डिसाइड होती है उस टाइम के सिचुएशन यानी परिस्थितियों के हिसाब से। तो ये डायनेमिक सब्जेक्ट कहा जाता है। डायनेमिक मतलब गतिशील, मतलब क्या होता है, Public Policy समय के अनुसार बदलते रहती है क्योंकि जनता की डिमांड ये जो, जो नीड है वो चेंज होती रहती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्त, ये फिफ्थ पॉइंट था हमारा। अब आगे हमारे पास सिक्स पॉइंट, लोक नीति एक जटिल प्रक्रिया, यानी जो Public Policy है एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। कॉम्प्लेक्स प्रोसेस का मतलब ये हुआ, देखो अगर हम अपने ही कंट्री के एग्जाम्पल लेके आपको मैं समझाऊं, भारत के अंदर डाइवर्सिटी पाया जाता है, यानी कि एक नहीं अनेक धर्म के लोग हैं, जाति के लोग हैं एंड भाषा के लोग हैं। तो इन सभी लोगों के जो डिमांड है उनको समझना, अगर पूरे ही कम्युनिटी को देखा जाए कि सभी कम्युनिटी को हमें एक साथ लेकर चलना है, सबका साथ सबका विकास जो ये कहा जाता है, ये अगर पूरी कम्युनिटी में अगर एक कम्युनिटी एक पूरा समूह भी छूट गया तो इसका इम्पैक्ट पूरे कंट्री पे पड़ेगा, क्योंकि उस कंट्री यानी कि उस जगह से वो डिमांड करेगा। जैसे भारत की बात बताता हूँ मैं कि साउथ ईस्ट में देख लो या आप नॉर्थ ईस्ट में देखो दोस्त कि एक टाइम जैसे असम के अंदर एंड मेघालय नागालैंड के अंदर मिजोरम के अंदर काफ़ी नाइनटीन एटीज़ का जो टाइम था उसमें काफ़ी सारे आंदोलन हुए। एक टाइम दोस्त पंजाब को लेकर देखो देख लो आप, तो ये विशेष राज्य की दर्जा, तो जब भी एक बार राज्य बनाने को दोस्त जब हम भाषाओं के आधार पर राज्यों को बनाने की डिमांड हुई थी तो उस टाइम में देख लो, तो पूरे कम्युनिटी को लेकर चलना, एक भी कम्युनिटी छूटे ना, ये एक बड़ा एक कह सकते हैं एक चैलेंज होता है हमारे कंट्री के पास कि हमें सभी देश के सभी लोगों का विकास करना है। तो इन सभी लोगों में मान लो कि हमने एक कम्युनिटी को देख के चला तो और भी कम्युनिटी नाराज़ हो जाएगा भाई, वो पीछे रह जाएगा। तो Public Policy एक ऐसी पॉलिसी होती है जिसके अंदर सभी कम्युनिटी का ध्यान रखा जाता है, देश के सभी सामूहिक या सभी समूह का ध्यान रखा जाता है, चाहे वो किसी भी धर्म जाति का क्यों ना हो। और लेकिन ये सरकार पर चैलेंज होती है, चैलेंज होती है, एक चुनौती होती है सरकार के पास कि सरकार ये किस तरीके से करे कि कैसे सरकार सभी समूहों को एक साथ लेकर चले और सभी लोगों को खुश रख सके। इसलिए सरकार के पास ये चुनौती होती है। और सभी लोग तो खुश हमेशा नहीं रह सकते, एक लोग एक वर्ग ऐसा होता है जिससे नाराज होते हो ही जाता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, ठीक है, जटिल प्रक्रिया है। तो इसी नाराज़गी को दूर करने के लिए सरकार फिर से पॉलिसी बनाती है ताकि नाराज़गी कम हो सके या है ना मतलब ख़त्म हो सके। नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्त, एक चीज़ ध्यान रखना आपको, ये जो पॉइंट बता रहा हूँ उनको ध्यान रखना, ठीक है। सिक्स पॉइंट हो गया, ये हमारा सेवन पॉइंट। लोक नीति में अलग अलग घटक शामिल होते हैं, यानी कि जो Public Policy बनाई जाती है उसके अंदर काफ़ी सारे कंपोनेंट्स लगे होते हैं। कंपोनेंट्स का मतलब कि कोई भी पॉलिसी बनाई जाती है तो उसके अंदर कुछ लोग, कुछ समूह, कुछ एजेंसीज और पूरी देश की गवर्नमेंट मिलकर बनाती है। जैसे दोस्त एग्जांपल दूँ मैं आप सभी को, इस टाइम मान लो कि गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को जनता ने वोट देकर चुना है, तो मेनली जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो गवर्नमेंट की है कि जनता का वोट ये लेकर आई है तो जनता के लिए ये कानून बनाएगी। इसलिए दोस्त कहा जाता है कि अगर देश की सरकार रिस्पॉन्सिबल है तो जनता के पास भी एक अधिकार है कि सरकार से वो अपनी डिमांड को टाइम टू टाइम प्रेशर देके सरकार को याद दिला के अपने डिमांड को पूरा करवाए। और ये काम जनता के साथ साथ देश में जो अपोजिशन होते हैं वो भी करवाते हैं, तभी जाके दोस्त एक पॉलिसीज बन पाती है। आजकल तो दोस्त मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल हो गया है, लेकिन मीडिया भी एक अलग राह पे जा रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया दोस्त मेन इशूज़ को छोड़ देती है, रोज़गार है ना, मतलब कि दोस्त शिक्षा पे, विकास पे, ये सब कहाँ बात हो रही है आजकल यार। उन इश्यूज़ पे बात होती है जिसका हमारे ज़िंदगी से कोई लेना देना ही नहीं होता, मैंने उठ पटांग बात तो मीडिया कर रही होती है यार। नेक्स्ट पॉइंट क्या है यार? हाँ तो दोस्त ये पॉइंट हमारा सेवन्थ और इस पॉइंट पर आ गए हम एट पॉइंट पे। लोक नीति अलग अलग हितधारकों के बीच समन्वित संबंधों का उत्पादन है, यानी कि जो Public Policy होती है एक प्रोडक्ट होती है, यानी कि Public Policy एक पैदा होती है किस चीज़ों से, कोऑर्डिनेट से, किसके बीच में, between the various stake holders में, यानी कि एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर जो लेजिस्लेटिव पावर है हमारे पास, एंड जुडिशियल, यानी कि इन तीनों के निगरानी में, इन तीनों को देख रेख में एक Public Policy बनती है। तो Public Policy एक ऐसी प्रोडक्ट है जो कि देश के अंदर इन तीनों एजेंसीज या सरकार के प्रकार, जिस सरकार के जो अंग है मेनली कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, इन तीनों को देख रख देख रेख के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारे पास प्रोविजन है उन सबको ध्यान में रख के एक पॉलिसी बनाई जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ, हितधारक, यानी अलग अलग संस्थाओं के नज़रों में ही एक पॉलिसी बनाई जाती है। जैसे कि ब्यूरोक्रेट्स हो गए, देश की गवर्नमेंट हो गई, अलग अलग दोस्तों मीडिया संस्थान हो गई। मीडिया संस्थान भी आज मीडिया क्या करती है, लोगों की आवाज़ को उठाकर जनता तक पहुँच की जो आवाज़ है वो गवर्नमेंट तक पहुँचाने का काम करती है। एक जो थियोरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ भाई मैं तो यार, तो वही बताऊँगा जो थियोरेटिकल है यार चीज़ें, बाकी मीडिया क्या कर रही है क्या नहीं कर रही दोस्तों तो आप बेहतर तरीके से जानते हो। बाकी आज आज इस फ़ोन के ज़रिए दोस्त इस सोशल मीडिया ने एक बहुत बड़ा रूप धारण कर लिया है। आज हम अपनी आवाज़ घर बैठे हैं और लोगों तक पहुंचा सकते हैं। आज मैं ये वीडियो क्रिएट करके आप तक पहुंचा रहा हूं। देखता हूं दोस्त क्या पता ये वीडियो आपको पसंद आए या ना आए, तो आप जानो यार, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। लेकिन मैं ये चीज़ डिलीवर कर रहा हूँ आप सभी के पास ताकि मैं ईजी तरीके से, आसान से भी आसान तरीके से आपको चीज़ों को समझा पाऊँ। तभी Public Policy, ये पब्लिक जितने भी हमारे टॉपिक होंगे पॉलिटिकल साइंस यूनिवर्स के, मैं आपको इसी तरीके से बताने वाला हूँ। एक एक टॉपिक आपको समझाऊंगा ताकि आप बिना बुक पढ़े भी दोस्त आपको ये लगे कि नहीं यार मैंने आज बहुत कुछ समझा है। एक्चुअल में दोस्त होता क्या है कि हमारे देश का एजुकेशन सिस्टम इस तरीके से है कि लोगों में अगर पढ़ाई का इंटरेस्ट डाल दिया जाए तो उसको क्यों ये मन करेगा कि यार नहीं यार दो पेज भी दोस्तों पढ़ने में उसको इतना आलसी आता है, इतना अंदर आलसपन आता है उस बंदे के अंदर, मज़ा ही नहीं आता यार। तो हमें एक इंटरेस्ट पैदा करना है हमारे अपने खुद के अंदर, ये किसी और के द्वारा पैदा नहीं करवाया जाएगा, या वो खुद डेवलप करना पड़ेगा दोस्तों। एक है ना रीडिंग जो हमारे पास हैबिट होती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, बस ये पॉइंट हमारे पास था एट पॉइंट होता दोस्त है ना ये, हाँ जी। चलिए तो अब हम बात करते हैं नाइन्थ पॉइंट की। लोक नीति एक सुनियोजित कार्यविधि है। सुनियोजित कार्यविधि का मतलब हुआ कि जो भी Public Policy बनाई जाती है वो कानून के नज़रों को देखरेख के अंदर बनाई जाती है। अब कोई भी कानून बनाने का जो काम होता है देश में वो संसद का होता है। अब जो संसद के द्वारा बनाया गया है वो पूरी जनता उसको मानेगी। क्यों? क्योंकि उसको लेजिटिमेसी मिला होता है, वैधता मिली होती है कि वो एक लीगल काम है, एक लीगल पॉलिसी है, क्योंकि उसको देश के संसद ने बनाया है, देश की सरकार ने बनाया है, इसलिए सभी लोग उसको मानेंगे। जब दोस्त नोटबंदी किया गया तो आप ये भी कह सकते थे भाई नहीं मैं नहीं जा रहा भाई, नोटबंदी मैं नहीं मान रहा, मैं तो यही नोट चलाऊंगा। क्यों माने हैं? देश की संसद में वो कानून बना था, सरकार ने लागू किया था, तो जो भी सरकार संसद के द्वारा बनता है दोस्त उसको लेजिटिमेसी मिली होती है, वो कानून के नज़रों में पास हुआ होता है, इसलिए उसको सभी को मानना है, क्योंकि देश में रूल ऑफ लॉ है, कानून का शासन है ना दोस्त। चलिए, तो पॉलिसी ऐसी जो कि पहले से ही सुनियोजित होती है, वेल प्लान्ड होती है कि आगे चल के इसका क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, कि सभी लोगों को ये किस तरीके से इम्पैक्ट करेगा। मान लो कि एक ऐसी पॉलिसी बनी है और उस पॉलिसी के द्वारा कुछ लोगों को बहुत उसका नुकसान पहुंचा है और उस नुकसान की वजह से देश के अंदर दंगे फसाद हो गए, तो इसका सिर्फ इम्पैक्ट देश की डेवलपमेंट पर तो पड़ेगा ही, लेकिन देश की सरकार पर इसको और ज़्यादा इसका असर पड़ेगा। इसलिए सरकार हमेशा यही करती है कि जो भी पॉलिसी बनाना है उस उससे पहले उस पर काफ़ी डिस्कशन चलता है, एक लंबी प्रक्रिया होती है। इसलिए दोस्तों कहा भी जाता है कि लोकतंत्र का पहिया बहुत धीरे धीरे चलता है। पॉलिसी जो एक साल में बनने उसको दसों साल लग जाते हैं, then जाके दोस्तों एक पॉलिसी बन पाती है। खैर दोस्तों नौवां पॉइंट हमारा ये, ये अब आते हैं हम दसवें पॉइंट के ऊपर। लोक नीति दिशा निर्देशों पर आधारित होती है। देखो जो भी पॉलिसीज बनाई जा रही है उस पॉलिसी में जो गाइडलाइंस होता है, अब ये गाइडलाइंस हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, देश की गवर्नमेंट है, देश की जुडिशरी है और देश का लॉ है। इसी को दोस्तों देखते हुए एक पॉलिसी बनाई जाती है। ऐसा इसलिए दोस्तों किया जाता है ताकि कोई भी पॉलिसी गलत तरीके से ना बन जाए। पॉलिसी वही हो जो अल्टीमेटली सभी जनता को एक बेनिफिट देती हो, जो लोगों का कल्याण करती हो। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों क्या है हमारे पास, ये टेन पॉइंट था, अब आ गया हमारे पास इलेवन पॉइंट। लोक नीति भविष्य की ओर निर्देशित करता है, यानी जो Public Policy होता है ये दोस्तों एक टुवर्ड्स यानी कि फ्यूचर की ओरिएंटेड होता है। ये जब भी पॉलिसी कोई बनाई जाती है तो जनता के इंटरेस्ट को देख के बनाई जाती है, चाहे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट को लेकर, लोगों के रोजगार को लेकर, विकास को लेकर, इन सब चीज़ों को लिए ही बनाई जाती है। तो इसको ही कहेंगे हम कि आज जो पॉलिसी बनाया जा रहा है वो फ्यूचर में लोगों को लॉन्ग टर्म तक लोगों को उसको बेनिफिट मिलते रहे। अब दोस्तों देख लो, जैसे कि अभी तक जो हम पढ़ाई कर रहे थे 1986 में दोस्तों एजुकेशन पॉलिसी आई थी, हम उसके तहत पढ़ रहे हैं। अब बताओ भाई, उस टाइम की पॉलिसी के तहत आज तक हमें पढ़ाया जा रहा है। अब एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी मोदी जी लेकर आए। अब इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी का इम्पैक्ट भारत में आने वाले सदियों तक दोस्तों बच्चे में इम्पैक्ट पड़ने वाला है। जब बच्चा सिक्स क्लास में कोडिंग सीखेगा तो वो क्या करेगा भाई, फटाफट फटाफट मारेगा कोडिंग, फटा वेब डेवलपिंग सीख जाएगा। तो एक स्किल बच्चों में पहले से ही डेवलप हो पाएगी। तो वो किस्मत वाले होंगे दोस्त बच्चे जो इस टाइम इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी से पढ़ेंगे। लेकिन मैं तो यही भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है ये तभी सक्सेस हो पाएगी जब हमारे देश के टीचर्स भी उस लायक हों जो बच्चों को इस तरीके से स्किल शेयर कर पाए, मतलब। और वरना यार वही आएंगे और बैठ जाएंगे अपना तोंद निकाल के, हाँ जब बच्चे पढ़ो भाई यार, है। एक एक पॉजिटिव एनर्जी होनी चाहिए यार, एक मनसा होनी चाहिए पढ़ाने की। मैंने एक गवर्नमेंट जॉब दोस्त एक बार मिल तो जाती है और पीछे मनसा ये लगी होती है, बस वो गवर्नमेंट जॉब मिल जाए एक बार तो अपना बैठ के ज़िंदगी सेट है, लाइफ सेट है यार, बस काम करे ना करे सैलरी तो आनी है। इसी माइंड सेट ने देश में एक दिमाग सा लगा दिया, करप्शन ने पूरा जकड़ लिया देश को। और ऐसा नहीं है कि सरकारी टीचर पढ़ाते नहीं है दोस्त, देखो तभी वो गवर्नमेंट टीचर बने हैं कि वो हाईली क्वालिफाइड टीचर है, बहुत लाजवाब पढ़ा के वो उस जगह पे पहुंच पाए। लेकिन वो टीचर बनने के बाद वो पता नहीं यार क्या रूप धारण कर लेते हैं अपना। अब मान लो कि एक टीचर आया और मैं किसी को ये नहीं कह रहा यार, लेकिन अल्टीमेटली अगर मैं बच्चे बताऊँ, अगर मान लो कि बच्चा स्कूल में जा रहा है, वो स्कूल में जाने के बाद भी वो अपने बुक से लगाव नहीं लगा पा रहा है, तो उस समय अगर टीचर क्या हो मैं बताऊं, मैं दोस्तों एक गारंटी दे सकता हूं इस वीडियो को देखने के बाद या जितनी हमारी वीडियोज़ आने वाली है आप उसके बाद ज़रूर कहोगे कि हाँ इस वीडियो से मुझे लग रहा है कि नहीं यार मुझे बस समझ में आ रहा है। अब वही चीज़ अगर आपको मैं आता और दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से लोक नीति, मतलब कि एक पॉजिटिव एनर्जी वही होती है जो मैं आपको वही डिलीवर कर रहा हूँ जो आप मुझसे लेना चाहते हो, जो आप सामने वाले से चाह रहे हो कि नहीं यार मुझे कोई ऐसा मिले। तो वही चीज़ अगर दोस्त बुक से हमें टीचर और बुक और बच्चे का जो कनेक्शन इस तरीके से बन जाए, जैसे कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बन रहा है, तो बच्चा क्यों चीज़ को बोरिंग समझेगा यार, है? अब एक मजदूर जाता है, बहुत मतलब कि पेड़ तोड़ता है, मतलब कि वो गड्ढा खोदता है, ईंट उठाता है, बहुत मतलब धूप में जलता है, उससे तो बहुत आसान काम है ना घर में बैठ के आराम से बुक पेज पलट के आराम से पढ़ते रहना, उससे तो आसान है, जो कि लाइफ सेट कर सकती है। यही चीज़ है दोस्त कि फ्यूचर ओरिएंटेड होती है ये, जो हमारे लंबे टर्म यानी लॉन्ग टर्म को देख के बनाया जाता है। नेक्स्ट क्या, लोक नीति सर्वोत्तम उपलब्ध विधियों का उपयोग करता है, यानी कि जिस देश के अंदर लोक नीति या Public Policy बनाई जा रही है उसके अंदर जो भी अवेलेबल मेथड्स हैं, पूरे ब्यूरोक्रेट्स को देख लो आप, या जो यहाँ पे method methods in the sense ये है कि जो भी हमारे पास क्वांटिटेटिव है या जो क्वालिटेटिव है, यानी कि जो भी हमारे देश के अंदर आंकड़े हैं उन आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए पॉलिसीज़ को बनाया जाता है ताकि एक भी सेक्टर ऐसा ना हो जो कि स्किप रह जाए। अगर दोस्तों देखा जाए मात्रात्मक में आता है मात्राओं को देखकर, मान लो कि एक ऐसी पॉलिसी बनाई गई जिसमें ये देखा जाए कि ये हमारे देश की जनसंख्या, कितनी जनसंख्या को इसका फ़ायदा हो सकता है, या कौन से भारत में दोस्तों कास्टिज्म ज़्यादा है, है ना, तो हम ये देखेंगे कौन से वर्ग को, कौन से रिलीजन्स को, कौन से धर्म को ये मतलब कि सीधे को टारगेट ना करता हो, तो यानी कि अल्टीमेटली सभी लोगों को, मेल को फीमेल को किस तरीके से फ़ायदा पहुंचा सकता है, ठीक है। एंड गुणात्मक ये देखेंगे कि इस पॉलिसी से फ़ायदा लोगों को कितना हो रहा है, है ना, उसको मतलब उसकी जो क्वालिटी है उस पॉलिसीज़ की वो लोगों तक वास्तव में डिलीवर हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों यही चीज़ इसमें देखा जाता है। क्लियर है।
और इससे क्या होगा दोस्त, एक देश के अंदर लोगों की जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज होगी, उस पॉलिसी की जो बिलीवनेस है वो भी बढ़ता जाएगा। तो पॉलिसी इस तरीके से बनाया जाता है जिसमें सभी आंकड़ों को ध्यान में रख के बनाया जाता है, ठीक है। एंड अब बात करते हैं लोक नीति की उद्देश्य क्या है, यानी कि Objectives of Public Policy. जो भी पॉलिसी बनाई जाती है उस पॉलिसी के दो ही ऑब्जेक्टिव होते हैं। पहला होता है long term objective. Long term मतलब लंबे समय के लिए जो पॉलिसी बनाई जाती है उसको हम दीर्घ अवधि उद्देश्य कहा जाता है। ये कैसे उद्देश्य होते हैं जिसको हम लंबे टाइम तक, मान लो कि देश की जो डिफेंस है, डिफेंस के लिए दोस्त हम किसी भी देश से कोई भी हम हथियार खरीद रहे हैं या हम अपने ही देश के अंदर टैंक बना रहे हैं, कोई वेपन्स बना रहे हैं, तो हम ऐसा ही मतलब कि अपना डिफेंस सिस्टम बिल्डअप करेंगे ताकि आने वाले दोस्त पचास सालों तक, तीस सालों तक कम से कम ये चले, हमारे देश को दोस्त सिक्योरिटी के मामले में कोई खतरा ना पैदा हो। तो हम डिफेंस को लेकर हमेशा लॉन्ग टर्म के रास्ता अपनाएंगे। ऐसा नहीं है कि भाई एक साल में, दो साल में बस ये सिस्टम ही ख़राब हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि देश सबसे ऊपर है हमारा, देन फिर हम हैं, देश नहीं तो हम कहाँ से रहेंगे भाई। इसलिए डिफेंस सबसे ऊपर। तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी वो होती है जो कि लंबे टर्म तक लोगों को इन्फ्लुएंस करती है, चाहे दोस्तों हेल्थ को देखो देख लो, डिफेंस को देख लो, एजुकेशन सेक्टर है ना, तो ऐसे मामले, ठीक है, जिसमें कौन सा हेल्थ, डिफेंस और एजुकेशन, ये तीन मामले दोस्तों माने जाते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और ऐसे काफ़ी सारे मामले हो सकते हैं, लेकिन बेसिक फंडामेंटल में हेल्थ, डिफेंस, एजुकेशन को रखा जाता है। नेक्स्ट लघु अवधि यानी कि शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव क्या होता है, एक ऐसा पॉलिसी जो कि कुछ ही घंटों के लिए और कुछ ही दिनों के लिए इंप्लीमेंट किया जाता है, फिर इसको ख़त्म कर दिया जाता है। मान लो कि एक जगह है जहाँ पे आग लग गई है और आग लगने के बाद उस एरिया के लोगों को खाली करवाया गया है, तो खाली करवाना, आग लग जाना, ये सभी एक डिस्ट्रिक्ट के मजिस्ट्रेट के पास जाता है जो कि एक आईएएस ऑफिसर होता है, वही लॉ एंड ऑर्डर का दोस्तों संभालने का काम कर रहा होता है। तो उसके पास यहाँ पे एक यही एक चैलेंज होता है कि वो इस तरीके से पॉलिसी बनाए ताकि इस टाइम जो लोगों को दिक्कत आई है, मान लो कि दोस्त आग लगने की वजह से बहुत ज़्यादा आग लग गई है, बहुत दिक्कत आ गई है, लोग और जगह पे शिफ्ट करवाए गए हैं, उनको दोस्त खाने पीने की जो व्यवस्था, तमाम चीज़ों को दोस्त देख रेख करना वो एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करता है या दोस्तों वो जो डिस्ट्रिक्ट जो कलेक्टर है वो करता है। तो इन दोनों को मिलकर यानी कि सब तरीके से, सभी तरीके से दोस्त इन सभी चीज़ को मतलब हैंडल करना, तो शॉर्ट टर्म तरीके से। देन जैसे कंडीशन ठीक, सब लोगों को वहीं पे शिफ्ट करवा दो। अब मान लो दोस्त कहीं पे कोई अटैक हो गया या फ्लड आ गया, भूकंप आ गया, कोई ऐसी घटना ही हो गई है, तो आनन फानन में दोस्तों कोई भी ऐसी हम पॉलिसी लेकर नहीं आ सकते। पॉलिसी हम वही लेकर आ सकते जो उस टाइम पे शॉर्ट टर्म तक लोगों को राहत दे सके। फाइनली जब कंडीशन ठीक हो तो लंबे टाइम तक कोई दिक्कत ना हो। अब दोस्तों कोरोना आया, तो कोरोना आने के बाद ऐसा तो नहीं था हम सोच रखे थे पहले, हाँ भाई हाँ, इस तारीख को इस 2019-20 में कोरोना आ जाएगा और सब तबाह हो जाएगा, हम हैं चड्डी जैसा मास्क मुंह पे बांध लेंगे। ऐसा तो हमने कभी सोचा नहीं था कि ज़िंदगी भर तो यही करने करते रहेंगे यार। तो फाइनली अल्टीमेटली कोरोना आया ना, सरकार ने पॉलिसी बनाई कोरोना को लेकर, गाइडलाइंस जारी करी, मास्क पहनना, ये तमाम तरह के जानते हो ये सब यार। तो एक तरीके से ऐसी पॉलिसी जो शॉर्ट टर्म है। अब तो दोस्तों कई स्टेट ने मास्क पहनना भी कंपलसरी ख़त्म कर दिया, ये भी कंपलसरी नहीं है। तो ऐसी पॉलिसी जो शॉर्ट टर्म के लिए है, हाँ, लंबे टाइम के लिए तो है नहीं आई, लॉन्ग टर्म के लिए। अब हम बात करते हैं लोक नीति के प्रकार, various types of public policy. मूलभूत नीतियाँ क्या होती है सब हैं, यानी कि देखा जब भी हम टाइप्स की बात करेंगे तो जो भी Public Policy बनाई जाती है वो कुछ पाँच छः टाइप्स में बनाई जाती है, ठीक है। जिसमें सबसे पहला है वो है मूलभूत नीतियाँ, सब्सटैंटिव पॉलिसी। एक ऐसी पॉलिसी जो देश के अंदर मूलभूत ज़रूरतों को पूरा करता हो, लोगों के फंडामेंटल नीड्स को पूरा करता हो, जैसे लोगों को रोज़गार देता हो, डिफेंस देता हो, हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए, सोशल सिक्योरिटी के लिए, गरीबी दूर करने के लिए, एंड दोस्त लोगों को कल्याण करने के लिए, देश का विकास करने के लिए, हेल्थ या दोस्त डिफेंस सेक्टर मजबूत करने के लिए। तो ऐसे फंडामेंटल नीड्स जो कि करना ज़रूरी ही है, इसके बिना दोस्त इंसान जी ही नहीं सकता, इसको बोलते हैं सब्सटैंटिव पॉलिसी, यानी कि मूलभूत नीतियाँ। रोटी कपड़ा मकान सबको मिलना चाहिए, तो इन सब चीज़ों के लिए जो पॉलिसी बनाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सेकंड पॉइंट, बिने विनियामक नीतियाँ, यानी कि रेगुलेटरी पॉलिसी। एक ऐसी पॉलिसी जो दोस्त देश के अंदर चीज़ों को बैन लगाने के लिए लागू की जाती है। मान लो कि दोस्त एल आई सी के द्वारा, एल आई सी के द्वारा या आर बी आई के द्वारा या कोई ऐसी पॉलिसीज बनाई जाती है गवर्नमेंट के द्वारा ही कि मान लो कि अल्कोहल के ऊपर, तंबाकू के ऊपर एक इलीगल बैन लगाना है, है ना, यानी कि भाई इलीगल है ये, या दोस्तों अल्कोहल जैसे कि कोई तस्करी कर रहा हो ड्रग्स वगैरह की, है ना, यानी यानी कि ऐसे चीज़ों के ऊपर रेगुलेट करना या रेगुलेटरी बोर्ड नज़र बनाए रखती है कि इन चीज़ों से देश के लोगों को खतरा ना हो, है ना। जैसे अल्कोहल को कम करने के लिए या इसको प्रमोट ना करने के लिए, तंबाकू देश के लिए लोगों को खतरा हो सकता है, है ना, या दोस्त इन्वायरमेंट को प्रोटेक्शन करने के लिए लोगों को ये काम नहीं करना चाहिए या कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ना चाहिए, है ना, ताकि हम देश के अंदर अपने एनवायरनमेंट को ठीक कर सकें। तो रेगुलेटरी पॉलिसी का मतलब यही ये होता है कि सरकार ऐसी पॉलिसी पॉलिसी लेकर आए जो कि देश के लोगों के कल, जो लोग हैं उसके कल्याण में कोई ऐसा बाधा बन रहा है तो उसको ख़त्म किया जा सके, रुकावट बन रही है तो उसको ख़त्म किया जा सके। जैसे दोस्त यहाँ पे प्रोटेक्शन पॉलिसीज़ बताया मैंने कि इन्वायरमेंट का सुरक्षित रखने के लिए प्रोटेक्शन पॉलिसी लेकर आ सकती है गवर्नमेंट, अल्कोहल या तंबाकू पे बैन लगा सकती है गवर्नमेंट सोशल वेलफेयर के लिए, है ना। लेकिन दोस्त ये कर, सरकार कर सकती है, अल्कोहल पे बैन लगाएगी, सरकार भूखी नहीं मर जाएगी, टैक्स कहाँ से मिलेगा। तंबाकू जितने भी दोस्त नशे वाले पदार्थ होते हैं सरकार को टैक्स उससे ज़्यादा मिलता है, ठीक है। या एंड दोस्त इसके द्वारा ये भी किया जाता है कि जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्टेट होता है, यानी कि जो भी प्रशासन है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो कंट्रोल बना के रखती है और इम्पोज करती है क्या रेस्ट्रिक्शन, कि ये नहीं करना है जो देश के लिए खतरा हो सकता है। ये दोस्तों कुछ एग्जांपल था अल्कोहल, तंबाकू, ड्रग्स वगैरह, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन पॉलिसीज वगैरह है कुछ एग्जांपल के अंदर। क्लियर है दोस्त। जैसे कि एल आई सी वगैरह कुछ इंप्लीमेंट करती है, या सरकार ने वो कोई ऐसी कोई एजेंसीज काम कर रही है जो जनता को बहकाने का काम कर रही है, सरकार उस पॉलिसी लागू करके उसको ख़त्म कर देती है भाई। या दोस्त कमर्शियल बैंक लोगों को लोन पे लोन दिए जा रहे हैं, लोन पे लोन दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, ऐसे में उस बैंक को खतरा है भाई, लोन पे दिए जा रहे हैं लेकिन वापस ना मिला तो तो आरबीआई उस बैंक को भाई फटकार लगाती है, ये क्या कर रहा है भाई, लोन कैसे दे रहा है। तो बैंक के मामलों को देखने का काम तो आरबीआई का ही है, बैंकों का बैंक है, है? पापाओं का पापा है, पापा कौन, आरबीआई, यही तो है भाई। नेक्स्ट पॉइंट मेरे दोस्त, थर्ड पॉइंट क्या है, वितरक नीतियाँ। वितरक मतलब होता है बांटना, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी। एक ऐसी पॉलिसी जो सोसाइटी के अंदर स्पेसिफिक लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, यानी कि एलोकेशन ऑफ बेनिफिट्स, सोसाइटी के अंदर जो बेनिफिट्स है उसको एलोकेट करना, उसको बांटना एंड सर्विसेज को specific sections of the society, यानी कि स्पेसिफिक सेक्शन, मान लो कोई गरीब है, विशेष सेक्शन, कुछ ही लोगों जो गरीब है, जो बैकवर्ड है, जो पिछड़ा हुआ है, उनको बेनिफिट पहुंचाया जाए, उसको कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी, यानी कि वितरण है, वितरक नीतियाँ। क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास पुनर् पुनर्वितरक नीतियाँ। पुनर्वितरित नीतियाँ मतलब ये होता है कि रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी। ये तो हमने पढ़ा डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी, क्योंकि इसमें स्पेसिफिक सेक्शन को ही सिर्फ हेल्प किया जा रहा है जो पीछे बैकवर्ड है, पिछड़े लोग हैं। लेकिन जब पुनर्वितरित होता है दोस्त, रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी होती है, इस पॉलिसी की तरह तहत हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं राइट्स, इनकम, प्रॉपर्टी सोसाइटी के सभी सेक्शन, यानी कि all sections of the society. ऐसा नहीं है इसके तहत ये जो था हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी की हम स्पेसिफिक सेक्शन को देख रहे थे, सिर्फ गरीब गरीब को देख रहे थे, और इसमें क्या है पुनर्वितरित नीतियाँ में, रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी में कि एलोकेट करना है हमें रिसोर्सेज को या राइट्स, इनकम, प्रॉपर्टी को all the sections of society, ठीक है, सभी सेक्शन में सोसाइटी में जो भी लोग रह रहे हैं सभी लोगों को मिलना चाहिए उसका बेनिफिट। फिफ्थ पॉइंट क्या है दोस्त, पूंजीकरण नीति यानी कैपिटलाइजेशन पॉलिसी। सरकार ऐसी पॉलिसीज बनाए ताकि जो कॉन्ट्रैक्ट होता है एक कंपनी के बीच में, एक इंडस्ट्री के बीच में, वो कॉन्ट्रैक्ट थोड़ा ढीला हो सके, लाइसेंस राज खत्म किया जाए। क्योंकि एक क्या होता है कि सोशलिज्म के अंदर कि जब भी कोई कंपनी खोलेगी दोस्त उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा गवर्नमेंट से, मतलब कि बहुत झंझट होती है, इस वजह से कंपनी भी भाग जाती है। कंपनी यार सरकार के इन पंजों में फंसे रहेगी तो कंपनी चलाएगी है या इन्हीं कामों में अपना टाइम वेस्ट करेगी। इसलिए सरकार को ये चाहिए होता है इसके अंदर कैपिटलाइजेशन पॉलिसीज के अंदर कि सरकार लाइसेंस राज खत्म करे, कॉन्ट्रैक्ट गवर्नमेंट का यही हो कि सरकार को गवर्नमेंट टैक्स मिले उन कंपनी से, एंड सरकार को दोस्त अपने ही देश के जो कैपिटलिस्ट हैं, अपने देश की जो इंडस्ट्री है हमारे देश के, तो उनको सब्सिडी देकर थोड़ा प्रमोट किया जाए ताकि इंटरनेशनल जो कंपनी है उसके साथ वो कॉम्पीट कर सके, कंपटीशन कर सके, ये हमारे देश दोस्तों थोड़ा तरक्की होगा इससे। संवैधानिक नीतियाँ, कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिसी उन पॉलिसी को कहा जाता है जिसके तहत सरकार कानून के अंदर या कानून के द्वारा कोई ऐसी इंस्टीट्यूशन बनाती है, कोई ऐसी एजेंसी बनाती है जो अल्टीमेटली लोगों की भलाई या एजुकेशन या डेवलपमेंट के लिए होता है। जैसे मान लो दोस्त सरकार ने कानून के तहत बना दिया दोस्त आईटीआई के लोग भाई आईटीआई कर सकते हैं, है ना, या दोस्त ये लोग आईआईटी कर सकते हैं, मान लो दोस्त लोग आईआईटी कर सकते हैं। तो सरकार कोई भी ऐसी एजेंसी या सरकार ऐसी कोई भी एक बॉडी बना सकती है, एक ऐसी संस्था बना सकती है जिससे कि लोगों को उसमें अल्टीमेटली हेल्प मिले, एजुकेशन को लेकर, डिफेंस को लेकर, किसी भी चीज़ को दोस्तों लेकर। नेक्स्ट है हमारे पास सेवेंथ पॉइंट, तकनीकी नीतियाँ। तकनीकी नीतियाँ मतलब टेक्निकल पॉलिसीज़। इस पॉलिसीज़ में क्या होता है, टेक्निकल पॉलिसीज़ का मतलब ही होता है कि ऐसी पॉलिसी कि सरकार को मान लो कि बहुत सारी पॉलिसीज़ बनानी है, या मान लो कि दोस्त आपको ही बहुत चीज़ें हैं, आपके पास बहुत सारी फाइल्स वगैरह है बहुत सारी, और आपने उसको क्या किया, अपने कंप्यूटर सिस्टम में रख लिया, बहुत ज़्यादा भर गया तो आपने हार्ड डिस्क लेकर आ गया, आपने उसमें रख लिया, आपने पेन ड्राइव ले लिया, आपने एक अलग अलग मेमोरीज ले ली, यानी कि इस स्टोरेज को सेव करने के लिए आप बहुत सारी मतलब कि एक प्लानिंग बनाते हो कि ये भाई ये जो मेरे को प्रॉब्लम आ रही है, ये मेरे को एक टेक, अगर आपके पास टेक्निकल नॉलेज है तो प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर लोगे। गवर्नमेंट क्या करती है उस पॉलिसी बनाने के लिए इन सभी चीज़ों को एक स्ट्रेटजी बनाती है, है ना, एक पूरा प्रोसेस फॉलो करती है कि हमें क्या करेगा, कितना फाइनेंस क्या खर्चा आएगा, और जो इस तरीके को ये पूरा काम जो गवर्नमेंट कर रही होती है एक टेक्नोलॉजी के बेस पे कर रही होती है। एक क्लिक में पूरा डेटा आ जाता है गवर्नमेंट के पास। तो टेक्निकल फील्ड के अंदर गवर्नमेंट ही सारा काम संभाल रही होती है। दूरसंचार व्यवस्था, टेलीकॉम से लेकर इंटरनेट व्यवस्था, सब कुछ गवर्नमेंट के हाथ में होता है। इसलिए दोस्त तकनीकी नीतियाँ के तहत गवर्नमेंट जो भी पॉलिसी बनाती है उसका ये ध्यान रखा जाता है कि सरकार के द्वारा जो पॉलिसी बनाई उसका लोगों को फ़ायदा पहुंच रहा हो, और सरकार जो भी काम कर रही हो वो ज़्यादातर टेक्निकल फील्ड से करे, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करे, जिससे वो काम जल्दी भी हो और लोगों का लोगों को उसका फ़ायदा जल्द से जल्द मिल जाए। ठीक है, ये चीज़ है। नेक्स्ट क्या है, नीति निर्माण के मॉडल, यानी कि पॉलिसी मेकिंग मॉडल क्या है। अब दोस्तों हम अल्टीमेटली हम एंड टॉपिक पे आ गए हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा। नीति निर्माण करने के कौन कौन से मॉडल्स हैं ये हमें पढ़ना है। सबसे पहले थॉमस डाई ने क्या कहा है कि लोक नीति के मॉडल के बहुत महत्व होते हैं, इनके इंपॉर्टेंस होती है। क्यों इंपॉर्टेंस है दोस्तों इनकी, तभी तो हम पढ़ रहे हैं। पहले इंपॉर्टेंस क्या है कि make public policy simple and clear. लोक नीति को सरल और स्पष्ट बनाना है तो हमें मॉडल्स को स्टडी करना पड़ेगा। पहला पॉइंट कौन कह रहा है ये ये थॉमस डाई कह रहा है दोस्त, ठीक है, थॉमस डाई के अकॉर्डिंग है ये। सेकंड पॉइंट क्या है कि आइडेंटिफाइंग पॉलिसी प्रॉब्लम्स, यानी कि जब भी हम कोई पॉलिसी बना रहे होते हैं तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है उनको आइडेंटिफाई करना, ये हमें मॉडल्स बताते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है, राजनीतिक जीवन की आवश्यकता, जो भी आवश्यक विशेषताएं हैं उन पर ध्यान केंद्रित करना, यानी कि focus on essential features of political life. That means जो भी प्रॉब्लम है हमारे पॉलिटिकल लाइफ के अंदर उन सभी चीज़ों पर फोकस करना ताकि उन कम से कम उनको किया जा सके और लोगों को अल्टीमेटली उसका फ़ायदा होना चाहिए। लोकनीति हमारे प्रयासों को निर्देशित करता है, यानी कि Public Policy जो होती है वो गाइड्स करता है जो हमारे एफर्ट्स हैं, जो लोगों के लिए हम पॉलिसीज़ बना रहे हैं। तो ये तभी हो पाएगा जब हमें मॉडल्स के बारे में पता है। तो ये बताते हैं कि लोक नीति के जो मॉडल्स उनका काफ़ी महत्व इंपॉर्टेंस है, तभी एक पॉलिसी फाइनली क्रिएट हो पाती है। थॉमस डाई इनका कहना है। तो अब हम एक एक करके ये समझते हैं थॉमस दोस्तों ये बंदा है, याद रखना इंपॉर्टेंट है भाई, इसका नाम जरूर पता होना चाहिए आपको। थॉमस डाई ने अपनी बुक नीति मॉडल, इस बुक के अंदर, नीति मॉडल के अंदर मॉडल्स दिए हैं सारे, यानी कि Public Policy के मॉडल्स जो हैं वो थॉमस डाई के द्वारा दिए गए हैं। किसके अंदर? इसने अपनी बुक में दिया है और इस बुक का नाम क्या है? The policy model. ठीक है, चलिए अब इसने जो मॉडल्स बताए हैं उनमें सबसे पहला जो मॉडल है वो है प्रक्रिया मॉडल। देखो जब भी Public Policy, जब भी कोई पॉलिसी बनाया जाता है तो उसके तहत एक प्रोसीजर होता है जिसको हमें फॉलो करना होता है। ऐसा तो है नहीं कि पॉलिसी ऐसी फंड आन फंड कोई भी पॉलिसी ऐसे बन जाए यार। लोकतंत्र है, हमें जनता की मांगों को, जनता के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए, सभी प्रोसीजर को फॉलो करते हुए, कॉन्स्टिट्यूशंस को ध्यान में रखते हुए then finally policy बनती है। राष्ट्रपति के सिग्नेचर होने के बाद वो लागू हो पाता है। तो एक लंबा प्रोसीजर होता है जिसमें जनता की डिमांड को फुलफिल किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस के तहत ही कोई भी हम कानून बनाते हैं और अल्टीमेटली जनता तक पहुंच पाते हैं। लेकिन इन प्रोसीजर के तहत हम क्या क्या करते हैं हमें यह पता होना चाहिए। देखो इन एक जब भी हम कोई, अभी मैंने आपको बताया जो स्टार्टिंग में कि जो मॉडल्स होते हैं ये हमें काफ़ी इंपॉर्टेंस है Public Policy में, पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो ये जो प्रोसीजर है मॉडल्स में, सबसे पहला प्रक्रिया मॉडल। ये प्रक्रिया मॉडल क्या करता है, ये पॉलिसीज को जो भी प्रॉब्लम्स है यानी कि समस्या की पहचान करता है, प्रॉब्लम्स आइडेंटिफिकेशन करता है। ये जो जनता की डिमांड है उनको एनालाइज करता है। हम उन डिमांड को, मांग को देखते हुए हम कौन सी कानून लागू करें, कौन सी पॉलिसी बनाएं ताकि इनकी डिमांड को हम पूरी कर सकें। तो पहली चीज़ दोस्तों ये करता है ये जो प्रोसीजरल है, ध्यान रखना दोस्तों आपको ये सारे पॉइंट्स मैं इसी के अंदर बता रहा हूँ। यानी जो प्रक्रिया मॉडल है, जो प्रोसेस मॉडल है, इस प्रोसेस मॉडल के द्वारा जो काम किए जाते हैं उनमें सबसे पहला है समस्या को पहचानो, यानी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करो। जब प्रॉब्लम पता चल जाए उसके बाद एजेंडा सेटिंग करो, मीडिया के द्वारा, सोसाइटी में सोशल मीडिया के द्वारा जो भी काम आ रहे हैं, जो भी लोगों के जो विचार आ रहे हैं, जो आइडियोलॉजी आ रही है, जो लोगों के आइडियाज़ आ रहे हैं, उन सभी को देखकर एक कार्यसूची, एक लिस्ट बना लो भाई कि ये सारी मांग आ रही है, ये सारी मांग आ रही है। तो एक एजेंडा सेटिंग भी हो गया। देन पॉलिसी फॉर्मुलेशन का काम करो, यानी कि दोस्तों इसके बाद पार्लियामेंट के अंदर बैठो, है ना, एक पूरी लोग, उसके बाद पॉलिसी को फाइनली इम्प्लीमेंट यानी कि फॉर्मुलेशन का काम किया जाए। और उसके बाद जो नीति की जो वैधीकरण है, यानी कि जो संसद के द्वारा दोस्त जब कानून बन जाता है तो उसको लेजिटिमेसी मिल जाती है। लेजिटिमेसी मतलब क्या होता है कि उसको कानून की वैधता मिल जाती है कि लोग उसको फॉलो करेंगे क्योंकि संसद के द्वारा पास किया गया है। क्योंकि लेजिस्लेटिव होती है उसमें, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये दोस्तों तीनों उसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होती है इम्प्लीमेंट करवाने के लिए। और फाइनली दोस्तों क्या होता है, लास्ट में पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो पॉलिसी दोस्त ऐसे इम्प्लीमेंट नहीं हो जाती, देखो कितनी प्रोसीजर में है। देखो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ, जो प्रोसेस प्रोसेस मॉडल है, प्रोसेस मॉडल ये बताता है कि कितने प्रोसेस से होकर एक एक पॉलिसीज बनती है तो जिसमें सबसे पहला ये देखा जाता है कि समस्या की पहचान की जाती है कि प्रॉब्लम क्या है, उसको आइडेंटिफाई किया जाता है। Then एक एजेंडा सेट किया जाता है। थर्ड, पॉलिसी को फिर फॉर्मुलेशन की पे ऊपर एक पूरा एक बात की जाती है कि हम कैसे कैसे पॉलिसी बनाने वाले हैं। Then उसको फाइनली पार्लियामेंट के अंदर पेश किया जाता है। उसके बाद दोस्तों उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है राष्ट्रपति सिग्नेचर करवाने के बाद। और फाइनली दोस्त Public Policy यानी कि जो पॉलिसीज बनाई गई है उसका एवोल्यूशन किया जाता है। जब भी कोई पॉलिसी इंप्लीमेंट हो जाती है तभी हमें पता चल पाता है कि जनता को उसको कितना फ़ायदा मिला है। सही और गलत का दोस्त हमें तभी पता चलता है जब जनता को उसको फ़ायदा मिल जाता है। ठीक है दोस्त, नीति का मूल्यांकन क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास संस्थागत model, institutional model. Institutional model के तहत ये होता है कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो संस्थाएं हैं, उनका काम ये होता है कि सोसाइटी के अंदर वो उन चीज़ों को ध्यान रखें कि किस तरीके से कानून बन रहे हैं। और कोई भी इंस्टीट्यूशंस, मान लो कि दोस्त कोई भी एक अथॉरिटी है, अब मान लो कि डीयू के अंदर हो आप, तो डीयू कोई भी नोटिफिकेशन जारी करती है तो आप इसकी बात को फॉलो करते हो, यही होता है। तो देश के अंदर दोस्त इंस्टीट्यूशनल जो मॉडल है ये हमें बताता है कि जो भी संस्था है, जो देश की संस्था है, जो लीगल संस्था है, उसके द्वारा जो कानून पास किए जाएंगे उसको ये तीन चीज़ें मिली हुई होगी, यानी कि वैधता मिली होगी, लेजिटिमेसी मिला होगा, वो लीगल है। सेकंड पॉइंट यूनिवर्सलिटी है, यानी सार्वभौमिकता, जो भी कानून या पॉलिसी बनाई गई है वो सभी लोगों के लिए है। थर्ड, बल का प्रयोग, कोरिएशन है, that means कि सरकार ने दोस्त जो भी पॉलिसी बनाया है वो उस पर बल का प्रयोग किया जा सकता है। आप उसको अगर फॉलो नहीं करोगे तो पुलिस का डंडा भी है सरकार के पास, डंडा करवा देगा पुलिस का। ठीक है, तो क्लियर दोस्त, तो ये चीज़ ध्यान रखा जाता है लेजिटिमेसी का एंड यूनिवर्सलिटी का और क्रिएशन का। क्लियर है, तो ये करता है कौन, इंस्टीट्यूशनल जो मॉडल है ये इंस्टीट्यूशन के द्वारा ये तीन चीज़ें किसी भी पॉलिसीज़ को प्रोवाइड किए जाते हैं, तभी जाके वो एक पॉलिसी फाइनली इंप्लीमेंट होती है, तभी लोग उसको फॉलो करते हैं। थर्ड पॉइंट क्या है, लोक नीति निर्माण का तर्कसंगत मॉडल, यानी कि जो रैशनल मॉडल है Public Policy का, ये क्या होता है, ये दोस्तों ये कहता है कि सोसाइटी के अंदर सरकार को ऐसे ही पॉलिसी बनानी चाहिए तर्क का यूज करके, बुद्धि का यूज करके, जिससे कि सामाजिक लाभ, मैक्सिमम सोशल गेन हो, यानी कि ज़्यादातर मैक्सिमम प्रॉफिट मिलना चाहिए लोगों को। कोई भी हमने पॉलिसी बनाई उसका सोसाइटी में लाभ मिले। और सरकार ने मान लो गरीबी लाभ हटाने के लिए कोई पॉलिसी बनाकर लेकर आई है, तो एक्चुअली में गरीबी खत्म होते हुए दिखे भी, ऐसा नहीं कि सिर्फ नारों में ही गरीबी हटाओ दे दिया जाए और दिख ना रहा हो धरातल पे दोस्तों, वो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए सामाजिक लाभ दिख रहा हो लोगों को, तो ऐसी पॉलिसी जिससे कि सामाजिक लाभ हो और उसका कॉस्ट कम से कम आया हो। मान लो कि एक सरकार कोई पॉलिसी बना रही है तो उस पॉलिसी का जो कॉस्ट है वो कम से कम हो और समाज में जो उसका फ़ायदा पहुंचा है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो, तभी दोस्तों पॉलिसी एक सफल पॉलिसी, एक पास पॉलिसी मानी जाएगी। तो इनपुट्स कॉस्ट, इनपुट कॉस्ट मतलब होता है जो उस पॉलिसी को बनाने के लिए लगा है पैसा, रिसोर्सेज, लोग, मैन पावर जो लगे हैं, प्लस जो आउटपुट जो बेनिफिट्स है, यानी जो रिटर्न्स आया है लगाने के बाद, जो हमने टाइम लगाया उसके बाद जो रिटर्न आया है, लोगों की जो खुशियाँ मिली है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्त, थॉमस जो डाई है दोस्त वो इसी वाले पॉइंट के अंदर कंटिन्यू कुछ वो अपना स्टेटमेंट देते हैं कि नीति तर्कसंगत होती है जब मूल्यों का त्याग किया गया हो। मूल्य मतलब तर्कसंगत तभी होगा जो हम उन मूल्यों को त्याग कर दे कि भाई क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, छोड़ दे, क्या हो रहा है हम ये देखें, सोसाइटी में इसका इम्पैक्ट अभी क्या पड़ेगा प्रेजेंट टाइम में, ये देख के पॉलिसी हमें बनाना चाहिए। थॉमस डाई ऐसा कह रहे हैं, ठीक है, जिसमें मूल्य प्राप्त किए गए हो उनके बीच का अंतर सकारात्मक होता है तथा यह किसी भी अन्य नीति के विकल्प से अधिक होता है। यानी कि जब ये पॉलिसी हम मूल्यों को देख के हम वैल्यूज़ को छोड़ के भाई हम कि नहीं भाई क्या होना चाहिए हम इनको छोड़ दे, सोसाइटी में क्या चल रहा है हम इस पर ध्यान दे के बनाए, तो दोस्तों उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है देश के अंदर, ठीक है। ये जो तर्कसंगत मॉडल है, यानी कि जो प्रिंसिपल्स है कुछ तर्कसंगत मॉडल के, प्रिंसिपल्स ऑफ रैशनल मॉडल, कुछ प्रिंसिपल है। इनके प्रिंसिपल क्या है दोस्त कि नीति निर्मा निर्माताओं को उचित ज्ञान होना जरूरी है, तभी कोई पॉलिसी अच्छी बन पाएगी। यानी कि policy makers need to have proper knowledge. अब मान लो दोस्त कि मैं एक एजुकेशन पे पॉलिसीज़ बनाने जा रहा हूँ और एजुकेशन का मुझे ई भी नहीं पता, तो मैं कैसे उस पॉलिसी को बना सकता हूँ, लोगों तक उसका इम्पैक्ट या लोगों को उसको हम डिलीवर कर सकते हैं और सच में उसका लोगों को फ़ायदा भी होगा, कैसे हो सकता है? इसलिए प्रॉपर नॉलेज होना ज़रूरी है। नीति निर्माताओं को समस्याओं के हल के विकल्प को जानना ज़रूरी है। पॉलिसी मेकर्स को ये पता होना चाहिए दोस्त कि हमारे पास कौन कौन से ऑप्शंस हैं जो प्रॉब्लम्स को फाइनली जो चैलेंजेस हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। नीति निर्माताओं को पहले ही परिणामों की कल्पना करनी चाहिए। हमें पहले ये पॉलिसी बनाने से पहले ही हमें ये सोचना चाहिए कि उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, उसके क्या आउटकम्स निकल कर आ सकते हैं। ऐसा तो नहीं कि हम कोई ऐसी पॉलिसी बना रहे हैं जिससे कि लोगों पे मतलब कि बहुत दंगा फड़ास हो जाएगी, लोगों में हड़ताल जुलूस निकालने लग जाए, ऐसा भी ना हो, ठीक है। नीति निर्माता तर्कसंगत सोच रखते हैं, यानी कि जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं वो एक रैशनल थिंकिंग रखते हैं। रैशनल मतलब वो तर्क बुद्धि से, तर्क से काम लेते हैं कि अच्छा क्या है बुरा क्या है जनता के लिए, वो ये सोचते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है मॉडल, नेक्स्ट मॉडल क्या है, अभिजात वर्ग मॉडल, एलियट मॉडल। ये मॉडल ये कहता है कि सोसाइटी के अंदर यानी कि जो पॉलिसीज बनाए जाते हैं वो आज भी अभिजात वर्ग, यानी कि जब मुगलों का काल या यूरोप के अंदर जो सरकार हुआ करती है, जब दोस्तों देखेंगे हम राजतंत्र हुआ करता था और राजाओं का शासन हुआ करता था, और उन राजाओं की कुछ हेल्प करते थे पैसे वाले लोग, जिनमें जो बड़े बड़े ज़मीनों के मालिक हुआ करते थे वो, और कुछ ही वो लोग हुआ करते थे जिनको हम अभिजात वर्ग कहते थे, एलीट मॉडल कहते थे, एलीट क्लास, पैसे वाले लोग, बड़े बड़े अमीर लोग, शक्तिशाली लोग। तो आज भी ये मॉडल यही कहता है कि समाज में जो आज कानून या जो पॉलिसीज बनाए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं इस पॉलिसी के ऊपर कुछ शक्तिशाली जो पावरफुल लोग हैं एक देश के, उनका मतलब कि एक हाथ होता है। जैसे कि दोस्त आज भी देखते हैं अपोजिशन आरोप लगाते रहती है कि आज देश के जो पॉलिसीज़ बनती है वो तो अंबानी अडानी का फ़ायदा बनाने के लिए, पहुंचाने के लिए, अल्टीमेटली बिजनेसमैनों के लिए बनाई जाती है, अमीर लोगों के लिए पॉलिसी बनाई जाती है। तो अल्टीमेटली आपने सुना होगा ये सारे वर्ड वगैरह है, ठीक है। तो ऐसा हमारे देश में नहीं है और तमाम कंट्रीज़ के अंदर ये सब आरोप लगते रहते हैं, ठीक है।
इसमें क्या सच्चाई दोस्तों हम सब जानते ही हैं। अब थॉमस डाई क्या कहता है कि कुलीन मॉडल से पता चलता है कि लोग मुख्य मुख्य यानी कि जो मेन तौर पर लोक नीति के बारे में उदासीन व गलत तरीके से ज्ञान रखते हैं। गलत तरीके से मतलब कि थॉमस डाई ये कहता है कि ऐसा नहीं है कि Public Policy सिर्फ कुछ पावरफुल लोगों या पैसे वाले लोगों या शक्तिशाली लोगों के द्वारा ही या उनको इंटरेस्ट या उनको देखते हुए बनाई जाती है। Public Policy दोस्त का मतलब ही ये होता है कि जनता को देख के देख कर बनाना, जनता के नीड को देख कर बनाना। तो यहाँ पे दोस्त ये क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं एलिट जो क्लास या एलिट जो थ्योरी है उसका, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अभिजात वर्ग के मॉडल को विकसित किया गया और किसके द्वारा किया गया, यानी जो अभिजात वर्ग का जो मॉडल है, ये एलिट जो मॉडल है ये दोस्त इन तीनों के द्वारा मॉडल दिया गया है, ये मोस्का के द्वारा, पैरेटो के द्वारा और मिशेल के द्वारा। मोस्का, पैरेटो और मिशेल के द्वारा ये एलियट मॉडल दिया गया है, तो इनका नाम याद रखना आप दोस्त, ठीक। चलिए अब थॉमस यहाँ पे क्या कहता है कि लोक नीति कुलीन मूल्य को दर्शाती है, यह कुलीन वर्ग की सेवा करती है और यह कुलीन वर्ग का एक उत्पाद भी है। यानी कि Public Policy जो है एक रिफ्लेक्ट करती है एलिट वैल्यूज़ को और ये सर्व भी करती है एलिट को and also a product of elite. यानी कि कि दोस्त यहाँ पे कभी कभार ऐसा भी कहा जाता है कि और आरोप भी लगते रहे और एक्चुअली में एक परसेप्शन लोगों में बना हुआ है कि ये जो पॉलिसीज़ बनती है वो एलिट वर्ग के लिए बनती है और एलिट क्लास का इस पर कहने का एम्फेसाइज हेजेमनी एक कब्जा होता है। तो इसका ये पॉलिसी है, एक यहाँ पे डायग्राम है, सबसे ऊपर एलिट क्लास है, पावरफुल लोग, पैसे वाले लोग, इसके नीचे दोस्त काफ़ी सारे सरकार है, गवर्नमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन है, ब्यूरोक्रेट्स है, इसके बाद सभी जनता है यानी पब्लिक है। यानी कि सबसे ऊपर सरकार से ऊपर भी दोस्तों इन एलिट क्लास को रखा गया है एक इस थ्योरी के तहत, एलिट मॉडल के तहत, ठीक है। इनका कहना है शक्तिशाली लोग, पैसे वाले लोग ही बना सकते हैं। अभिजात वर्ग के सिद्धांत जो है इसमें दोस्त थॉमस डाई ने कुछ कहा है, इसके बारे में जानते हैं हम। समाज मुख्य दो समूह में बटा हुआ है, एक शक्तिशाली और एक कमजोर वर्ग में, एक वीकर क्लास और एक पावरफुल क्लास। शासक आम जनता से, यानी कि जो शासक या जो देश को जो, जो राजा होता है या प्रधानमंत्री होता है वो आम जनता के बीच में से नहीं होते, वो तो इन इलियट क्लास जो पैसे वाले लोग हैं उन क्लासों में से वो बनते हैं, इसलिए वो जनता की बातों का समझ नहीं पाते, उनका एक्सप्लोटेशन करते हैं। शासक कुलीन वर्ग या सामाजिक आर्थिक वर्ग से आते हैं। ये कहाँ से आते हैं दोस्त? कुलीन वर्ग यानी पैसे वाले लोग जो होते हैं उन्हीं वर्ग में से ये राजा बनता है या उनसे वर्ग में प्रधानमंत्री बनता है, इसलिए ये गरीबों की और मेनली जो जो मेन मेन जो इश्यूज हैं उनको सॉल्व नहीं करते हैं ये, ठीक है। तो ये एलियट मॉडल जो है इनके तहत ये कहना है, क्लियर है। गैर अभिजात वर्ग के जो लोग होते हैं स्वीकृति मिलने पर शासन मंडली में भर्ती किया जा सकता है। यानी कि दोस्त जो गैर अभिजात यानी कि जो अभिजात नहीं है, जो अभी इलियट क्लास के लोग नहीं है, उनको भी शासन में शामिल करते हैं ये अभी इलियट मॉडल के लोग, अगर वो एक्सेप्ट करते हैं इन पैसे वाले लोगों को, भाई हाँ जो इलियट क्लास है वो सबसे बेहतर अच्छा है वो, तो शामिल करते हैं।
अभिजात वर्ग बुनियादी मूल्यों पर आम सहमति साझा करते हैं, यानी कि जो इलियट थ्योरी है ये कॉमन जो ये कह सकते हो कि वैल्यूज़ है आपस में वो शेयर करते हैं। कुलीन वर्ग के प्रचलित मूल्यों को दर्शाती है, यानी कि जो रिफ्लेक्ट करती है ये जो प्रिवेलिंग है वैल्यूज़ ऑफ the elite, यानी कि जो सोसाइटी में जो आज एक प्रिविलेज आप कह सकते हो विशेषाधिकार स्पेशल राइट्स के तहत लगता है इनको कि हाँ भाई सोसाइटी में जो भी है हम ही है वो, ठीक है। तो ये एक थ्योरी बन गई है। अभिजात वर्ग आम जनता को अधिक प्रभावित करते हैं, यानी कि एलिट जो इन्फ्लुएंस करते हैं जनरल जो पब्लिक के देश के उनको, क्योंकि शक्तिशाली लोग जो पैसे वाले जो लोग हैं ये हमेशा से इनको दोस्त कह सकते हो कि काम करवाना, काम की मजदूरी कम देना, अल्टीमेटली दोस्त उनका एक्सप्लोटेशन करना इकोनॉमिक रूप से, जैसे कार्ल मार्क्स के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट पर दोस्त फिफ्थ पॉइंट है जिसमें अभिवृद्धिशील मॉडल यानी कि इंक्रीमेंटल मॉडल। इसका मतलब क्या हुआ, ये दोस्तों मॉडल दिया गया है डेविड ब्रुक और चोल्स के द्वारा, ठीक है दोस्त, किसके द्वारा दिया गया है, डेविड के द्वारा और चोल्स के द्वारा। इस मॉडल को जो डेवलप किया गया है वो तर्कसंगत जो मॉडल था, रैशनल मॉडल, पहले इसकी क्रिटिसाइज की गई है, देन इसके बाद ये वाला मॉडल निकल कर आया है इंक्रीमेंटल मॉडल। और इसका ये कहना है कि लघु अभिवृद्धिशील यानी कि हमें ऐसी पॉलिसी बनाना चाहिए जो छोटी हो कम हो बेशक, लेकिन उसका फ़ायदा ज़्यादा तक पहुंचना चाहिए और टाइम टू टाइम उसको हम चेंज भी कर सकते हो according to situation. Six point क्या है, समूह मॉडल। समूह मॉडल का मतलब यह है कि ग्रुप मॉडल। सोसाइटी के अंदर दोस्त अलग अलग ग्रुप के द्वारा अलग अलग टाइम पे डिमांड की जाती है, तो हमें उन सभी ग्रुपों के मेंबर को उनकी डिमांड को देखना है और उनको फुलफिल करना है टाइम रहते हुए। एंडरसन यहाँ पे क्या कहते हैं कि जिसे समूह की लोक नीति कहा जा सकता है वह किसी भी समय मौजूदा समूह के बीच में संघर्ष से प्राप्त किया जा सकता हो, है ना। मतलब क्या होगा, एक संतुलन होता है। मान लो कि आप पूरे ग्रुप में रह रहे हो, वो अलग से उस कम्युनिटी के लोग, उस ग्रुप के लोग अपनी डिमांड स्टार्ट कर दे कि भाई हमें तो उस कम्युनिटी के अकॉर्डिंग कुछ नहीं मिल रहा है, इसलिए सरकार हमें स्पेशल दे। मान लो कि कोई रिजर्वेशन की मांग करता हो एक स्पेशल पर्टिकुलर एरिया में रहने के कारण वो कहता है कि भाई हमारे साथ ये हुआ इसलिए हमें रिजर्वेशन मिलना चाहिए, तो वहाँ की डिमांड आती है। जैसे कि मराठा देख लो भाई आप, जाट आंदोलन में देख लो रिजर्वेशन की बात हुई है ना, पंजाब में, राज गुजरात में, राजस्थान में, मतलब सभी टाइम टू टाइम रिजर्वेशन की डिमांड उठते रहती है। तो ऐसा इसलिए ही अब मान लो कि सरकार के द्वारा ये इसको इग्नोर कर दिया जाता है तो एक कम्युनिटी पूरा मतलब पूरा खड़ा हो जाता है, इसको कहा जाता है समूह मॉडल यानी ग्रुप मॉडल। एक ऐसा मॉडल जो एक ग्रुप के द्वारा एक डिमांड रखी जाती है, ठीक है दोस्त। चलिए, तो समूह के सिद्धांतकारों के अनुसार किसी भी समय लोकनीति समूह संघर्ष से प्राप्त संतुलन होता है और यह संतुलन विभिन्न हितों के समूह के सापेक्षित प्रभाव को निर्धारित करता है। यानी कि जो ग्रुप मॉडल की दोस्तों जो थ्योरी है ये इक्विलिब्रियम अचीव करता है, यानी कि जो ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसको एक बैलेंस बनाने का काम करता है, ताकि जो डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं उनकी डिमांड को, उनकी जो कह सकते हो जो समय समय पे जो उनकी मांग है उनको किस किस तरीके से इंप्लीमेंट करो, बैलेंस बना के चले ताकि देश में स्टेबिलिटी बनी रहे। सेकंड पॉइंट क्या है, लोक चयन मॉडल, लोक चयन मॉडल का दोस्तों मतलब क्या होता है? पब्लिक चॉइस मॉडल। मान लो कि आपके पास चॉइसेस काफ़ी सारे हैं, सरकार को एक नहीं काफ़ी सारे काम करना है, रिसोर्सेस कम है उन सभी लोगों की इच्छाओं को पूरा करने के लिए। अब सरकार सभी इच्छाओं को दोस्तों पूरा तो नहीं कर सकती, ऐसे में जनसंख्या बढ़ते जा रही है देश के अंदर और रिसोर्सेस कम होते जा रहे हैं क्योंकि लोड बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में दोस्त सभी की इच्छाओं का पूरा करना सरकार के पास एक चैलेंज रहती है। तो इसी लोक चयन मॉडल का मतलब ये हुआ कि जो सरकार के पास जो चैलेंज है उन चैलेंज को सरकार कैसे ओवरकम करे और कैसे लोगों की जनता को फुलफिल करे, उनमें सबसे जो फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखे उन चीज़ों को जो सरकार के लिए सबसे ज़्यादा और सबसे सही और देश की जनता के लिए भी, जैसे कि ट्रेड है, सरकार उससे पैसा गेन कर सकती है देश से इंटरनेशनल ट्रेड करके, है ना। सोशल कम्युनिटी के अंदर जो उनके प्रॉब्लम है उनको एनालाइज करके पॉलिसी बना के उसको सॉल्व कर सकती है। तो सरकार दोस्तों अल्टीमेटली ऐसी पॉलिसी बनाएगी जिससे कि देश के लोगों को फ़ायदा हो। थॉमस डाई क्या कहता है कि लोग राजनीति और बाजार दोनों में अपने अपने स्वार्थ को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन स्वार्थी उद्देश्यों के साथ साथ वे सामूहिक निर्णय लेने के माध्यम से पारस्परिक रूप से लाभ भी उठा सकते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये हुआ कि लोग पॉलिटिक्स में और एक मार्केट के अंदर उनकी राय चाहे दोस्तों कुछ भी हो, लेकिन वो दोनों अलग अलग मामले में अलग अलग हो जाते हैं। लेकिन जब बात पॉलिटिक्स की आती है तो इंसान चाहे किसी भी सेक्टर के अंदर हो, उसकी एक ही धारणा, एक परसेप्शन होती है पॉलिटिक्स के प्रति, ठीक है, कि अच्छा भाई ये तो पॉलिटिक्स है, यहाँ पे तो ये प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है, चॉइस है यहाँ पे काफ़ी सारे, और उन सभी चॉइसों में एक हमें चूज़ करना है ताकि उसको हम काम, उस पर हम काम कर सकें मेनली। एट पॉइंट क्या है दोस्तों, व्यवस्था मॉडल, सिस्टम मॉडल है कि एक बंदा है दोस्तों डेविड ईस्टन, डेविड ईस्टन के द्वारा एक मॉडल दिया गया है। इस मॉडल के तहत ये होता है कि एक देश के अंदर दोस्तों सरकार के पास एक डिमांड आती है लोगों लोगों की टाइम टू टाइम, समय समय पे। अब देखो, अब मान लो हम सब हम बहुत सबसे अच्छी हम शिक्षा चाहते हैं, हमें अच्छी एजुकेशन मिले, हमें अच्छी सुविधाएं मिले, हेल्थ मिले, एजुकेशन मिले, हॉस्पिटल मिले, सब कुछ हमें मिले। तो सरकार time to time government jobs मिले, है ना, समय समय पे सरकार के पास क्या होती है, डिमांड आती है। तो उस डिमांड को इनपुट कहा जाता है। अब ये इनपुट जाता है पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर, और इस पॉलिटिकल सिस्टम का मतलब पॉलिटिकल पार्टी है, गवर्नमेंट है, सभी ब्यूरोक्रेट्स के लोग हैं, इनके पास जाता है। फाइनली फिर दोस्तों इस पर डिसीजन लिया जाता है, और ये जब डिसीजन हो जाता है तो ये बन जाता है आउटपुट। इसी को इनपुट आउटपुट मॉडल कहा जाता है। इनपुट मतलब इनपुट मतलब होता है जो मांगे हैं, जो सरकार के पास आई है, सरकार उस पर फाइनली डिसीजन लेती है, और डिसीजन लेने के बाद जो आउटकम निकला उसका, भाई वो कानून पास हो गया, उसको कहा जाता है आउटपुट। तो इनपुट आउटपुट मॉडल किसके द्वारा दिया गया है, डेविड ईस्टन के द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो एक सिस्टमेटिक वे में कानून को लागू करना, चीज़ों को लागू करना। खेल सिद्धांत, खेल सिद्धांत का दोस्तों मतलब क्या होता है, गेम थ्योरी। सोसाइटी के अंदर हमें क्या डिसीजन लेना चाहिए जो देश की जनता के लिए अल्टीमेटली भलाई के लिए हो। तो जो खेल थ्योरी है इसमें वीडियो गेम खेलने की बात नहीं हो रही दोस्त, इसके अंदर डिसीजन की बात होती है कि हम ऐसा कौन सा डिसीजन ले जिससे जनता को फ़ायदा हो, पब्लिक को उसको काफ़ी बेनिफिट हो और उसका जो कॉस्ट है कोई भी कानून बनाने का, पॉलिसीज मेकिंग का, है ना, उसका कॉस्ट कम से कम हो, उसका बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो, तभी उसको एक पास हम पॉलिसीज करेंगे। यही दोस्त मैंने आपको पहले ही बताया ये बात है, ठीक है। तो खेल थ्योरी के अंदर डिसीजन की बात आती है क्योंकि दोस्तों चॉइस हमारे पास काफ़ी है, है ना, लेकिन रिसोर्सेज कम है, इसलिए हमें उन चीज़ों को चॉइस करना है जिससे कि डिसीजन एक बेहतर हो और जल्द से जल्द हो, टाइम रहते हुए, ताकि हम चीज़ों को सोल्व कर पाए और अल्टीमेटली हमारी जो पॉलिसी है उसका बेनिफिट लोगों तक पहुंच पाए। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों क्या हमारे पास, नेक्स्ट हम अल्टीमेटली लास्ट पॉइंट पे आ गए हैं, लोक नीति की प्रासंगिकता यानी कि relevance of the public policy. प्रासंगिकता मतलब होता है कि इस, इसका एक महत्व क्या है आज के इस टाइम में। देखो Public Policy के तहत ही हम ये एनालाइज करते हैं कि सोसाइटी के अंदर किस वर्ग के पास कौन सी प्रॉब्लम है, हाशिए पे कौन है, कौन बैकवर्ड है, उनके क्या प्रॉब्लम है, कौन सी फंडामेंटल नीड्स है जो उनको पूरी करनी है। अब डिफेंस में दोस्तों हम देखते हैं तो Public Policy या चाहे लोगों की भलाई के लिए हो, देश के डिफेंस के लिए हो, सभी सेक्टर के लिए दोस्तों काफ़ी ज़रूरी है। इसलिए Public Policy का महत्व उतना ही है जितना पहले हुआ करता था। जब दोस्त Public Policy आज से तो नहीं बन रहे, कई सदियों से बन रहे हैं, बट इसको as a subject world war second के बाद पढ़ाया जाने लग गया एज अ सब्जेक्ट के रूप में, चाहे करियर को लेकर दोस्त, स्किल्स को लेकर, एक विजन्स को लेकर, ट्रेनिंग को लेकर, एजुकेशन को लेकर, जो भी पॉलिसी बनाती बनाई जाती है, हेल्थ को लेकर। तो पॉलिसीज़ तो दोस्तों है नहीं कि आज पॉलिसीज़ खत्म हो जाएगी यार, तो आज भी इसका उतना ही रिलेवेंस है, इसकी आज भी उतनी ही प्रासंगिकता है जितनी पहले हुआ करती थी। इसका रिलेवेंस दोस्तों ख़त्म नहीं हो जाएगी, ठीक है। और इस रिलेवेंस को बनाए रखने के लिए हमारी गवर्नमेंट बॉडी है, एग्जीक्यूटिव है, गाँव लेवल पर दोस्तों पंचायत है जो कि वो भी पॉलिसीज़ बना के सारा काम कर रही होती है, और जो देश के गवर्नमेंट तो है ही है, है जो देश के अंदर और देश के बाहर किन देशों के साथ रिलेशन बनाना इसके लिए पॉलिसी बनाई जाती है, फॉरेन पॉलिसी। देश के अंदर लोगों की भलाई के लिए पॉलिसी बनाई जाती है जिसको हम अलग अलग नामों से भी जानते हैं। तो दोस्त फाइनली जो मेन जो मोटो होता है उन पॉलिसी का वो ये होता है कि हमें सोशियो और इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है, हमें सामाजिक और राजनीतिक आर्थिक विकास करना है देश के अंदर मेनली। तो सोशियो और इकोनॉमिक, सामाजिक और आर्थिक विकास करना है हमें दोस्त। एक इंडस्ट्री के साथ साथ हमारी जो एग्रीकल्चर है हमें उसको प्रमोट करना है। और दोस्त भारत एक कृषि प्रधान देश है, है ना, एक एग्रीकल्चर इंटेंसिव देश कंट्री भारत है, जहाँ पे दोस्त लगभग 82% भारत में लोग पहले दोस्त एग्रीकल्चर से जुड़े हुआ करते थे। और अगर देखा जाए तो भारत में ज़्यादातर लोग आज भी एग्रीकल्चर पर ही डिपेंड है। तो हम दोस्त कह कह सकते हैं ये कि अल्टीमेटली जो एग्रीकल्चर के लोग हैं, हमारे फार्मर्स का ही भलाई हो, जो बिजनेसमैन लोग हैं हमारे पास, इंडस्ट्रीज़, हमारे इंडस्ट्री भी लगे, तो सभी सेक्टर में दोस्तों हम ग्रोथ कर पाए, तभी जाके हमारी आर्थिक स्थिति सुधरेगी, पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा लोगों का, देश में लोगों को रोज़गार मिलेगा और फाइनली दोस्त जीडीपी बढ़ेगी। इस तरीके से इस प्रकार कहा जा सकता है कि एक देश के अंदर Public Policy या कानून बनाना या पॉलिसी बना के चीज़ों को सॉल्व करना उतना ही महत्व है जितना किसी देश के लिए लोकतंत्र या पॉलिटिकल पार्टी का। आज राजनीति के अंदर वो Public Policy पॉलिटिकल पार्टी के लिए, देश की संसद के लिए, जनता के लिए, सभी सरकार के लिए Public Policy का दोस्तों महत्व बहुत ज़्यादा है। क्योंकि समय समय पे दोस्तों देखा जाता है कि एक पॉलिसी जब भी हम जब लागू करने की सोचते हैं तो उस पॉलिसी के लिए काफ़ी सारे प्रोसेस हमें अपनाना होता है, जो कि हमें ये बताता है Public Policy के टाइप्स और मॉडल्स कि हम Public Policy को किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आ गई है। इंट्रोडक्शन से लेकर टाइप्स पढ़ा, फीचर्स पढ़ा हमने, जिसको हमने Characteristics क्या एंड मॉडल्स भी हमने पढ़ लिया। I hope आपकी वीडियो समझ में आ गई है। एंड कोई भी आपका डाउट होता है मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को एक नहीं दो बार पढ़ ले, ये तीन बार देख ले दोस्त, ताकि सभी कुछ आपको समझ में आ जाए। और फाइनली दोस्त लास्ट में एक बार कंक्लूजन आपको जरूर देना है। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले। ऐसे वीडियोस आपको रेगुलर मिला करेगी, ताकि आप भी एनर्जी के साथ पढ़ो यार, बड़ा मज़ा आने वाला है। चलिए सब्सक्राइब करके दोस्त वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक कर दिए, बड़ी मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में यार। इस वीडियो को सभी जगह शेयर करें और लोगों को बताएं। मेरा दोस्त एक मोटिवेशन है ये। देखो दुकानदार के बाद जब ग्राहक कस्टमर आते रहते हैं तो मज़ा आता है सामान को बेचने में, है ना। और मान लो यार कि मैं वीडियो डाल रहा हूँ, आप देख ही नहीं रहे तो क्या समझ आएगा यार। रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को सभी जगह शेयर करें। मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए और लेकर आऊँगा। और एक बार मुझे ये ज़रूर बताएं मेरी मोटिवेशन के लिए कि ये वीडियो आपको कैसे लगी। मिलूंगा दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपना प्यार यूं ही बनाए रखना। नए हो तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ऑन करना। जय हिंद, जय भारत।